Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is jee live daily 3.0, जहां पर आज हमारा लेक्चर नंबर 8 है फॉर trigonometry. काफी हम यहाँ पे जो है डिस्कशन को आगे बढ़ा चुके हैं और आज हम यहाँ पे फिर से मल्टीपल एंड सब मल्टीपल एंगल्स का यहाँ पर जो है दूसरी बार डिस्कशन कर रहे हैं। लेक्चर नंबर 7 में हमने इसका आइडिया जो है इनिशिएट ऑलरेडी कर दिया था, किसी ने अगर मिस आउट कर दिया है तो पीछे जाके देख सकता है। ये यहाँ पे टेक्नोलॉजी का बेनिफिट है कि आपका अगर बाय चांस लेक्चर बच्चों मिस आउट हो जाता है, आपके उसमें यहाँ पे फैसिलिटी है कि आप पीछे जाके देख सकते हो, लेकिन इसका मिसयूज ना करें। टेक्नोलॉजी का हमेशा यहाँ पर जो है सदुपयोग करोगे तो आपको फायदा होगा, अगर आप मिसयूज करोगे तो ये काफी जो है आपके लिए दिक्कत देता है। आप अगर ये सोचोगे कि यहाँ पर सारे लेक्चर्स एक साथ जब आ जाएंगे तो मैं एक साथ बैठ के देख लूंगा, तो वो कभी हो नहीं पाएगा, आपका बैकलॉग यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। इसलिए आपको यहाँ पर करना क्या है, Unacademy JEE चैनल के ऊपर रेगुलरली आना है और यहाँ पर लेक्चर्स को लाइव देखना है। अगर आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले बच्चों ने सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और इंडिया की नंबर 1 टीम से पढ़ना स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जब आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स सारे ही टॉपिक्स को मास्टर करोगे तो आपकी जेई जो है बड़ी आसानी से यहाँ पे निकलने वाली है। और यहाँ पर सारे ही एजुकेटर्स आपके साथ में बहुत अमेजिंग कंटेंट शेयर कर रहे हैं। मेक श्योर कि आप इस चीज को मिस आउट ना करें, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात क्या है बच्चों की, jee live daily 3.0 वाले हमारे जो यहाँ पे क्लासेस चल रही हैं उनके साथ साथ हमने आपके जेपीपी सेशंस भी जो है रन करना स्टार्ट किया है, जहां पर हम आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस दे रहे हैं। तो हमारा trigonometry यहां पर काफी आगे बढ़ चुका है, इसलिए अब आपके साथ में जेपीपी 2 भी शेयर किया जाने वाला है, ठीक है। तो make sure JPP 1 and JP 2 है ना, तो जेपीपी 1 एंड जेपीपी 2 आपको यहां पर सॉल्व करना है और आने वाले 2 दिनों में आपको उनके सॉल्यूशंस भी देखने के लिए मिलेंगे। तो साइड बाय साइड अपनी प्रैक्टिस भी करते रहो ताकि आपको यहां पर जो कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं उनको जो है अप्लाई करके उनको एक बार रिटेंशन पावर भी आपकी बढ़ जाए, ठीक है। और आप अगर टेलीग्राम चैनल के ऊपर नहीं है तो जल्दी से आ जाओ, और आपने अगर अभी तक मेरी प्रोफाइल को फॉलो नहीं किया है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर तो ये काम भी आपने जल्द से जल्द कर लेना चाहिए। ऑलरेडी यहां पर जो है लगभग 80,000 बच्चे जो है फॉलो कर रहे हैं और उन सभी बच्चों को यहां पर जो है राइट टाइम नोटिफिकेशन मिल जाता है about all the classes that I am taking on that platform as well, ठीक है। अ, इसी के साथ साथ बच्चों आपने live daily dot M E slash J जो एक लिंक है उसको एक बार जाके देखना चाहिए। इसके ऊपर हमने आपके साथ में जो फ्री एंड क्वालिटी कंटेंट है क्लास 11th एंड क्लास 12 का फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का पूरा शेयर किया हुआ है, तो आप इसका मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपकी लाइव क्लासेस यहां पर जो चल रही है वो बेस्ट, अ, सूटेड है यहां पर जो 2023 एंड 2022 एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए, ठीक है। और आप बच्चों अगर यहाँ पे सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रहे हो, यू आर मोस्ट welcome यहाँ पर, क्योंकि आपको बेस्ट पॉसिबल रिसोर्सेज मिलते हैं, लाइव एंड इंटरेक्टिव क्लासेस के साथ साथ आपके डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज मिलती है और यहाँ पर एक नहीं इंडिया के बहुत सारे, अ, ग्रुप ऑफ एजुकेटर्स हैं जिनके बैचेस चलती हैं, आप सभी में एनरोल करके अपनी पढ़ाई आगे बढ़ा सकते हो। और यहां पर जो रिजल्ट है वो बेसिकली यहां पर बताते हैं कि अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन कितना पावरफुल, अ, एक, अ, सोर्स है सभी बच्चों के लिए अपने जेई की तैयारी को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो आप भी यहां पर इसको एक्सप्लोर जरूर करें। आप अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो समीर लाइव के साथ में आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलता है और मुझे भी यहां पर आइडिया लगता है कि कितने बच्चे हैं जो ट्रांजिशन कर रहे हैं from Unacademy JEE channel to Unacademy subscription platform for their further studies, ठीक है। ऑलराइट, सो मिलते हैं वहां पर भी, लेकिन अभी यहां पर हमारा डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे in lecture number 8 of trigonometry. Multiple and submultiple angles का जो बच्चों हमारा पहला लेक्चर कल हुआ था उसके अंदर मैंने आपको एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था जो लास्ट ईयर जेईई मेन में पूछा गया था, ठीक है। तो उस सवाल के सॉल्यूशन के साथ में हम अपना डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। कई सारे बच्चों ने इसका सही आंसर ऑलरेडी दिया है, है ना। इसका सही आंसर क्या है बच्चों, आपने अगर इसको सॉल्व किया हो तो आपको पता होगा कि इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है one by two root two. और कमेंट सेक्शन में, लास्ट लेक्चर के कमेंट सेक्शन में कई सारे बच्चों ने ये भी बोला था कि सर JEE मेन में इतना सिंपल सवाल आया है, ये देख के उनको काफी अच्छा लगा कि हाँ यार यहाँ पर जो है सिंपल सवाल भी आते हैं, तो बढ़िया है, है ना। यहाँ पर जो है आपके अगर इस तरह के सवाल अगर कुछ एक भी अगर आपको मिलते हैं तो कॉन्फिडेंस बूस्ट तो आपका डेफिनेटली होता ही है, ठीक है। अब इस सवाल में मेन कैच क्या है? इस सवाल में आपका मेन कैच ये है कि आपको यहाँ पर अलाइड एंगल्स का भी आइडिया थोड़ा सा दिखाई देना चाहिए, ठीक है। अलाइड एंगल्स अगर आपको दिखाई दे जाएगा तो आप यहाँ पे जो है अपने मल्टीपल सब मल्टीपल का आइडिया बाद में इस्तेमाल करके अपने आंसर तक बड़ी आसानी से पहुंच सकते हो, ठीक है। तो I hope सभी बच्चों ने इस आइडिया के साथ में अपने सॉल्यूशन को आगे प्रोसीड किया होगा। यहाँ पर दो ही एंगल्स आपको नजर आ रहे हैं, पाई बाय एट और थ्री पाई बाय एट। अगर आप यहाँ पर देखते हो कि इनका एडिशन कितना होगा, pi by eight and three pi by eight, तो आपको समझ में आता है कि यार ये तो फोर पाई बाय एट हो जाएगा and four pi by eight is nothing but pi by two. तो इसका मतलब ये तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हो गए, ये तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हो गए। मैं यहां पर क्या कर सकता हूं, थ्री पाई बाई एट जहां पर भी लिखा हुआ है उसके प्लेस में pi minus pi by eight लिख सकता हूं, ठीक है। तो जैसे मैं ये काम करूंगा, आप मुझे बताओ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के केस में होता क्या है। आप अगर यहां पर चेंज करोगे तो आपका जो साइन है वो कॉस में चेंज हो जाता है, कॉस जो है वो साइन में चेंज हो जाता है। हम लेकिन यहां पर जो है क्लैरिटी के लिए एक एक्स्ट्रा स्टेप अगर लिख देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर देखो आपके लिए एक एक्स्ट्रा स्टेप लिख देता हूं मैं, ठीक है। हम यहां पर बेसिकली ये जो ट्रांजिशन है कि हम यहाँ पे थ्री पाई बाई एट को नहीं देखना चाह रहे अपने सॉल्यूशन में, हम यहाँ पर पाई बाई एट ही बस देखना चाह रहे हैं, ठीक है। वो कहां कहां पे चेंजेस लाएगा, एक तो इस टर्म में चेंज लाएगा और एक तो इस टर्म में आपका चेंज लाएगा, ठीक है। तो आपके पास में यहाँ पर कॉस क्यूब के साथ में ऑलरेडी पाई बाई एट है, बढ़िया बात है। अगले वाली टर्म के अंदर मुझे चाहिए कि यार कॉस के साथ में थ्री पाई बाई एट के प्लेस में pi by two minus pi by eight आ जाए, ठीक है। अगली स्टेप में ये हमारे अलाइड एंगल के आइडिया से चेंज होने वाला है। एंड प्लस साइन क्यूब के साथ में आपके उसमें ऑलरेडी क्या है, पाई बाई एट लिखा हुआ है, तो इसको ज्यादा टच नहीं करते हैं, इसको वैसे रखते हैं। और आपका जो नेक्स्ट साइन है उसके अंदर थ्री पाई बाई एट के प्लेस में pi by two minus pi by eight कर लेते हैं, ठीक है। क्लियर है सारे बच्चों को? थ्री पाई बाई एट को हमने बेसिकली यहाँ पे दोनों जगह चेंज कर लिया। अब होने क्या वाला है, ये जो आपका pi by two minus theta है ये क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, और ये जो आपका pi by two minus theta है ये कॉस हो जाएगा। तो आपके पास में यहाँ पे कॉमन निकालने के लिए कुछ कुछ चीजें बच रही हैं और ये आपको बेसिकली बेनिफिट देगा, ठीक है। So cos cube pi by eight into sine pi by eight, और उसके साथ में आपको यहां पर मिल रहा है प्लस साइन के साथ में cube pi by eight along with sine के साथ में कॉस के साथ में पाई बाय एट, है ना, क्योंकि पाई बाय टू माइनस कर लिया ना तो आपका साइन किसमें चेंज हो जाएगा, कॉस में आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा cos of pi by eight. फंडा क्लियर? इतनी बात पकड़ में आ गई सारे बच्चों को? अगर ये समझ में आ गया तो हम यहाँ पे जल्दी से अपने सॉल्यूशन को खत्म अब कर सकते हैं।
ठीक, ऑल राइट। तो यहां पर अगर आप यहां पे कॉस और साइन, आप यहां पे देखो कि एक साइन और एक कॉस, इन दोनों टर्म्स में से कॉमन निकाला जा सकता है, ठीक है। एक साइन और एक कॉस अगर आप कॉमन निकालते हो तो sine pi by eight and cos pi by eight common निकालेंगे तो होगा क्या, कॉमन निकालने के बाद में आपके में क्योंकि यहाँ पे कॉस क्यूब था ना, तो यहाँ पे कॉस स्क्वायर बचेगा, अभी कॉस स्क्वायर पाई बाय एट बचेगा, और वैसे ही यहां पर क्योंकि साइन क्यूब था तो यहां पे साइन स्क्वायर बचेगा। अब ये तो आपका वन हो जाएगा। यहां पर एग्जैक्टली पाई बाय एट का वैल्यू कितना आता है ये आपको पता करने की जरूरत नहीं थी इस क्वेश्चन में। अगर किसी ने यहां पर पाई बाय एट वाले आंसर्स यूज करके आंसर निकाला है तो I would suggest कि यार वो इस तरह की भी अप्रोचेस को डेवलप कर ले, ठीक है। यहां पर आपके साथ में ये जो इक्वालिटी है ये वन के बराबर आ जाएगी, इस ब्रैकेट की वैल्यू वन बनेगी, और ये जो आपके पास में लिखा हुआ है ये साइन इंटू कॉस है। कल के लेक्चर में हमने यहाँ पे साइन टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ा था जिसके अंदर अरेंजमेंट साइन इंटू कॉस वाला जनरेट हुआ था, ठीक है। लेकिन अब एग्जैक्टली वो एक्सप्रेशन क्रिएट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहां पे टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और टू से डिवाइड करना पड़ेगा। Without actually knowing the value of sine and cos pi by eight मैं अपने आंसर तक पहुंच सकता हूं, क्योंकि यहां पर मल्टीपल एंगल फॉर्मूले की मदद से ये किसमें चेंज हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा आपका one by two into sine of pi by four. ये बताओ स्टेप क्लियर हो रहा है सारे बच्चों को? और साइन पाई बाय फोर का वैल्यू क्योंकि आपका वन बाई रूट टू होता है, इसलिए आपका फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, one by two root two, which is your B option, ठीक है। यहां पर हमने जो फॉर्मूला इस्तेमाल किया है वो कौन सा है, two sine theta cos theta, two sine theta cos theta is equal to sine two theta. तो इसका डबल करना है, इसका डबल कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पाई बाय फोर हो जाएगा, and pi by four is forty five degrees, ठीक है। तो ये आपका काफी सिंपल सवाल में से एक था जो यहाँ पे JEE main 2020 में देखने के लिए मिला था। क्लियर है सारे बच्चों को, one by two root two, yes. Okay, JPP कहां पे दिया जाएगा, I hope ये सारे बच्चों को पता है। अगर नहीं पता है तो यहाँ पर आप एक बार आज के सेशन का डिस्क्रिप्शन भी देख लेना। लेकिन अदरवाइज आप अगर यहाँ पर जाओगे live daily dot M E slash J E में, तो यहाँ पर आपको इलेवंथ क्लास के मैथमेटिक्स में जाना है। आपको यहाँ पर जो है जैसे फिजिक्स के अलग अलग टॉपिक्स दिखाई देने, वैसे आपको मैथ्स के भी अलग अलग टॉपिक्स दिखाई देंगे, ठीक है। उसके अंदर आपको trigonometry वाले जो पोर्शन है उसके अंदर इसको थोड़ा सा राइट में करना है, ठीक है। राइट में करके आपको यहाँ पर जेपीपी वाला जो सेक्शन है वो भी दिखाई दे जाएगा। अगर आप डेस्कटॉप पे इसको ओपन करते हो तो फिर तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली ही पूरे पेज में अपने जेपीपी के लिंक्स दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। मोबाइल व्यू में थोड़ा सा इसको शिफ्ट करके देखना होता है, ठीक है। ऑलराइट, सो I guess सारे बच्चों को बताएं यहाँ पे जेपीपी आप कहां से डाउनलोड करते हो। इसलिए तो live daily dot M E slash J को हम यहाँ पर आपको बोल रहे हैं कि आप इसको तो पिन कर ही लो, इसके ऊपर ही सारी इंफॉर्मेशन हम सबसे पहले आपको दे रहे हैं, ठीक है। Alright, so that is it. हमारे यहाँ पर जो सवाल था वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है, तो हम यहाँ पर आज का नया डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं। एंड एक्चुअली आज का डिस्कशन यहाँ पे एक कंटिन्यूएशन है हमारे कल के लेक्चर का, जहां पर हमने फॉर्मुलेस तो लास्ट क्लास में सीख लिए थे, लेकिन अब हम उनकी मदद से कर क्या सकते हैं, हम और भी नए एंगल्स के बारे में इंफॉर्मेशन अब निकाल सकते हैं, ठीक है। आपको याद होगा कि हमने पहले अलाइड एंगल्स के बारे में पढ़ा। अलाइड एंगल्स के बारे में पढ़ते से ही हमें साइन 120 डिग्री का आंसर करते आ गया।
जो हमें पहले नहीं करते आ रहा था, अलाइड एंगल्स पढ़ के हमें साइन 120 डिग्री का वैल्यू बताते आ गया। नेक्स्ट हमने कंपाउंड एंगल्स के बारे में पढ़ा। कंपाउंड एंगल्स के बारे में पढ़ते से हम यहाँ पे 15 डिग्रीज और 75 डिग्रीज के वैल्यूज निकालते आ गए। उसके बाद हमने यहाँ पे अब मल्टीपल Submultiple एंगल के बारे में पढ़ा है, तो हमें फिर से कुछ स्टैंडर्ड एंगल्स हैं जिनके वैल्यूज अब निकालते आ जाएंगे, ठीक है। या फिर ऐसा कहना चाहिए कि क्योंकि हम इन एंगल्स के वैल्यूज भी अब बता सकते हैं, इसलिए हम उनको अब स्टैंडर्ड एंगल्स मानने लग जाएंगे, ठीक है। जैसे कि यहां पर आपके पास में अभी जो क्वेश्चन में इन्वॉल्व था ये एक स्टैंडर्ड एंगल है, ऑल्दो हमें इसकी वैल्यू इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ी इस सवाल के अंदर, क्योंकि अल्टीमेटली वो पाई बाय फोर में चेंज हो गया। लेकिन पाई बाय एट अगर आप देखोगे तो ये क्या है, ये आपका स्टैंडर्ड एंगल है, which is half of twenty, half of forty five degrees, which is 22.5। तो हम यहाँ पे स्टैंडर्ड एंगल्स का डिस्कशन वहीं से स्टार्ट करने वाले हैं कि साइन ऑफ 22.5 का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। जल्दी से यहां पर देख लेते हैं, लेकिन यहां पर आपको अल्टीमेटली इनको याद रखना है, आपको इन वैल्यूज को याद रखना है। क्वेश्चंस के अंदर अगर जरूरत पड़ती है तो हम डायरेक्टली इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। Alright, so let us begin, let us begin our discussion for the day. Uh, हमारे यहाँ पर साइन ऑफ 22.5 डिग्रीज का वैल्यू अगर निकालना टारगेट है, है ना। अगर आपको केवल याद ही रखना है तो you need not watch the entire derivation, आप यहाँ पर नोटबुक में वैल्यू लिख सकते हो और आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। But I don't recommend it, ठीक है, क्योंकि अगर आपको केवल वैल्यूज ही चाहिए तो फिर वो तो एक फॉर्मुला नोटबुक में भी मिल जाती है, ठीक है। आप अगर यहाँ पे परचेस करोगे तो अलग अलग पब्लिकेशन बेसिकली फॉर्मुला नोटबुक भी सेल करते हैं, ठीक है। तो आप उसके अंदर ये सारी वैल्यूज देख सकते हो, ठीक है। लेकिन उससे क्या आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, है ना। जस्ट because मैं आपको बोल दूं कि साइन twenty five, uh, 22.5 इतना होता है कि आपको ये जो है, है ना, हजम हो जाएगी बात नहीं होगी। लेकिन हम थोड़ा सा अगर इसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे तो शायद हमें इसको याद करने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। That's why I always discuss, uh, discuss derivations, uh, of the values and the formulas, ठीक है, ताकि हम थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाए उस चीज के साथ में, हमें फील हो कि हाँ यार ये हमने ही कैलकुलेट किया है, तो अब हम इसको शायद याद भी आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। द, तो, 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 टू बेसिकली, uh, अंडरस्टैंड कि ये कहां से आया उसका डिस्कशन यहां पे मैं आपके साथ में अभी कर रहा हूं, ठीक है। अदरवाइज तो यहां पर आप डायरेक्टली याद भी कर लोगे तो भी वैसे चलेगा, ठीक है। साइन ऑफ 22.5 अगर आपको निकालना है तो यहां पर आपको सोचना है, पहली बात तो 22.5 बेसिकली क्या है हमारे लिए, स्टैंडर्ड एंगल है। आज से, आज से ये जो गंदा सा दिखने वाला एंगल है ये भी हमारा आज से स्टैंडर्ड एंगल है। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको थीटा बोलता हूं, अगर मैं इस स्टैंडर्ड एंगल को थीटा नाम दे रहा हूं तो इसका 2 टाइम्स करने पे बहुत अच्छा एंगल बन रहा है। 2 टाइम्स करने पे कितना हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा। देख लें सारे बच्चे एक बार, ठीक है। तो मैं यहां पे ऑलरेडी जानता हूं कि cos 2 थीटा का फॉर्मूला क्या होता है। अब यहां पे ध्यान से देखना कि हम इसको डिराइव करते समय sin 2 थीटा नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, cos 2 थीटा इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे पास में अगर 2 थीटा का वैल्यू 45 डिग्री है तो क्या मैं दोनों साइड cos ले सकता हूं? अगर मैं दोनों साइड cos लेता हूं तो क्या अभी भी वैल्यू आपकी इक्वल आएगी? ऑब्वियसली इक्वल आएगी ना, क्योंकि ये दोनों एंगल्स ही आपस में इक्वल है। अगर दोनों एंगल्स आपस में इक्वल है तो इसका cos और इसका cos भी आपस में इक्वल होना चाहिए।
ठीक है। अब ये जो हमारे पास में cos 2 theta है, इसके दो तीन अलग-अलग वेरिएंट्स हैं। उसमें से एक वेरिएंट जो यहां पर मैं इस्तेमाल करना चाहूंगा वो कौन सा है, साइन वाला। मेरे पास में cos 2 theta का एक फॉर्मूला होता है which is 1 minus two sine square theta, और इसकी वैल्यू राइट हैंड साइड में कितनी आएगी, वन बाई रूट टू के बराबर आएगी, ठीक है। अब अगर आप यहां पे ध्यान से देखोगे कि आपने अगर ऑलरेडी 22.5 को थीटा बोला हुआ है, then your question is actually to find the value of sine theta. ये सुनो, आप साइन ऑफ 22.5 फाइंड करना चाहते हो, मतलब आपके लैंग्वेज में आप साइन थीटा फाइंड करना चाहते हो, तो क्या साइन थीटा इस इक्वेशन से निकल आएगा? ऑब्वियसली दो स्टेप के अंदर यहां पर आपका आंसर आएगा। क्या करेंगे, इसको लेफ्ट हैंड साइड में भेजेंगे, इसको राइट हैंड साइड में भेजेंगे, तो आपका 2 साइन स्क्वायर थीटा जो है वो कितना हो जाएगा, 1 माइनस वन बाई रूट टू। अगर आप यहां पर एलसीएम लेते हो तो आपको root two minus one upon root two मिलेगा। अगर आप 2 से डिवाइड करते हो तो यहां पे 2 आएगा। This is the value of sine square theta. और अब आप यहां पर क्या कर सकते हो, दोनों साइड अंडर रूट ले सकते हो। अब दोनों साइड अंडर रूट लेने पे आपका जो है एक कंफ्यूजन जो है दूर कर लेते हैं। अंडर रूट जब भी हम लेते हैं दोनों साइड तो आपके उसमें प्लस माइनस दोनों साइन आते हैं, ठीक है। तो प्लस माइनस के साथ में आपका इसमें कितना आएगा, root two minus one upon two root two. एक काम तो यहां पर करना तय है कि हम यहां पे रूट टू ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे ताकि नीचे आपका 4 बन जाए, नीचे 4 बन जाएगा तो आपका अंडर रूट सिंप्लीफाई हो जाएगा। डिनोमिनेटर में आपको प्लेन 2 नजर आएगा, डिनोमिनेटर में आपको डायरेक्टली 2 नजर आएगा। और रूट टू अगर आप ऊपर मल्टीप्लाई करते हो तो यहां पर ये 2 बन जाएगा, यहां पर रूट टू बन जाएगा। So 2 minus root two under root के अंदर और नीचे आपके उसमें प्लेन 2 है ना, सिंपल सा 2 लिखा हुआ है डिनोमिनेटर में, ये आपका आंसर आ चुका है साइन थीटा का। लेकिन अब यहां पर डिसाइड करना है कि हमें प्लस लेना है कि माइनस लेना है। सो, ये आपको पता चलता है by actually looking at the value of angle. आपका जो एंगल है ये फर्स्ट क्वाड्रेंट का है, ये सुनो, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट का जो एंगल है it can not be a negative value, इसलिए हम यहां पर क्या करेंगे, नेगेटिव को इग्नोर करेंगे, ठीक है। We ignore negative value since theta is in first quadrant. First quadrant वाले एंगल का अगर मैं साइन पूछूंगा आपसे तो आपका आंसर पॉजिटिव आएगा कि नहीं आएगा? आपका आंसर पॉजिटिव आएगा। तो ये इक्वेशन हमें जो एक्स्ट्रा वैल्यू निकाल के दे रही है हम उसको इग्नोर करेंगे और हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर फिर रिपोर्ट करेंगे कि साइन थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा अंडर रूट के अंदर। रूट टू अगर हमने ऊपर मल्टीप्लाई किया तो टू माइनस रूट टू और नीचे अगर मैंने रूट टू मल्टीप्लाई किया तो फोर का रूट वन के two. This becomes our final answer. Clear हो गया? सिंपल है, कैलकुलेशन वाइज अंडरस्टैंडिंग वाइज यहाँ पे सिंपल है। लेकिन यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा कि हमने यहाँ पे फायदा किसका लिया है, हमने cos 2 theta के फॉर्मूले का फायदा उठाया, ठीक है। और अगर आपको ये डेरिवेशन या फिर ये जो पर्टिकुलर यहाँ पे जो है कैलकुलेशन है अगर ये क्लियर हो गई है तो I think कि यहाँ पर कॉस वाला कैलकुलेशन भी उतना ही आसान आपको लगेगा। सो कॉस ऑफ 22.5 जो होता है यहाँ पर बस बीच में माइनस की जगह प्लस हो गया। क्या हो गया, बीच में माइनस की जगह प्लस हो गया, ठीक है। तो ये आपको फिर से कैसे निकालते आएगा, फिर से हमारा जो आइडिया है बिल्कुल सेम है कि अगर मुझे यहाँ पे थीटा को 22.5 बोलते आ रहा है, सो 2 थीटा यहाँ पर काफी अच्छा एंगल बन जाता है 45 डिग्री। फिर से मैं यहाँ पे cos 2 theta ही जनरेट कर रहा हूं which will be equal to 1 by root two, क्योंकि cos 45 degree 1 by root two होता है। लेकिन इस बार cos 2 theta का मैं कौन सा वेरिएंट इस्तेमाल करूंगा जहां पर cos generate होगा, तो मेरे पास में cos 2 theta का फॉर्मुला अगर आप लोगों ने याद नहीं किया है तो बहुत गलत काम कर रहे हो, ठीक है। अगर आपने कॉस टू थीटा के फॉर्मूले, साइन टू थीटा के फॉर्मूले अगर लास्ट लेक्चर के बाद में याद नहीं किए हैं, इस लेक्चर में आने से पहले आपने वो सब याद कर लेने चाहिए थे, ठीक है। आपने लास्ट लेक्चर को रिवाइज कर लेना चाहिए था, ठीक है। ये बहुत सीरियस डिस्कशंस चल रहे हैं, ठीक है। आपका यहाँ पर जो trigonometry है ना, इसके अंदर आपको हर दिन कुछ ना कुछ नया मैं दूंगा याद करने के लिए। अगर आप यहाँ पर उसको हर दिन याद नहीं करोगे तो आपको धीरे धीरे पाइलअप होती जाएंगी चीजें, और फिर आप अल्टीमेटली पूछोगे सर ये सब फॉर्मुलेस कैसे याद रखें, हमें याद नहीं हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन एक दिन में थोड़ी पढ़ाया मैंने सारे फॉर्मुलेज आपको, मैं तो यहाँ पे दस पंद्रह दिन बीस दिन ले रहा हूँ आपको सारी चीजें पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो बीस दिन में याद तो हो जाते हैं अगर आप हर दिन कुछ कुछ फॉर्मुलेज याद कर रहे होते हो, ठीक है। सो मेक श्योर कि ये सारी चीजें आपको पता है पहले से, ऑलराइट। तो यहाँ पर आपका कॉस थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, कॉस थीटा का वैल्यू यहाँ पर कॉस स्क्वायर लिख लेते हैं, चलो पहले वन को उस साइड ले जाएंगे, यहाँ पे एलसीएम लेंगे, so one plus root two upon root two बनेगा, टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे नीचे टू आएगा। अगेन यहाँ पर सेम काम करना है, आपका कॉस थीटा अगर आपको निकालना है तो अंडर रूट लेंगे, लेकिन इस बार प्लस लिख रहा हूँ डायरेक्टली, माइनस लिखने की जरूरत नहीं है ना। क्लियर हो गया सारे बच्चों को, इस बार में हमारा आंसर प्लस ही आना चाहिए क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस का भी आंसर प्लस ही होता है, ठीक है। अच्छा, और इस केस में फिर से अंडर रूट लेने से पहले अगर मैं यहाँ पे रूट टू ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लूंगा तो कितना हो जाएगा, रूट टू प्लस टू हो जाएगा, और नीचे हमारे पास में जो फोर आया है उसको मैं सिंप्लीफाई यहीं पे कर देता हूं, ठीक है। नीचे जो हमारे पास में फोर आया है उसका रूट सिंप्लीफाई होकर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। यही चाहिए था हमें, टू प्लस रूट टू का रूट और अपॉन में टू। ये हमारे पास में जो गंदी सी वैल्यूज आई हैं ये भी आज से हमारी स्टैंडर्ड वैल्यूज कहलाएंगी, <laughs> ठीक है, ये भी हमारी आज से स्टैंडर्ड वैल्यूज ही कहलाएंगी। ऑलराइट, सो कॉस ऑफ 22.5 अगर हमारा निकल चुका है, साइन ऑफ 22.5 निकल चुका है, सो आई डोंट थिंक कि tan ऑफ 22.5 निकालने में हमें दिक्कत होना चाहिए, क्योंकि हमारा tan निकालने का आइडिया वही है जो इसके पहले से हम यूज करते आए हैं कि कभी भी मुझे अगर tan की वैल्यू निकालनी है तो फिर मैं साइन अपॉन कॉस कर लूंगा। आपका जो tan ऑफ 22.5 है it is definitely sine of 22.5 upon cos of 22.5, है ना। ये सारी चीजें आप लिखते जाओ अपनी नोटबुक के अंदर, एटलीस्ट फॉर्मुलेस लिखते जाओ, अदरवाइज आपको यहाँ पे जो एंटायर स्टेप्स है, डेरिवेशन है, वो तो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ पे मिल जाता है। अगर आप साथ में वो भी लिख रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अलग से अगर शॉर्ट notes क्रिएट कर रहे हो साइड बाय साइड तो वो भी एक काफी अच्छी टास्क आप कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आपका साइन और कॉस को डिवाइड करके क्या होगा, कॉस के अंदर भी यहाँ पे डिनोमिनेटर में टू है, साइन के अंदर भी डिनोमिनेटर में टू है, डिवाइड करेंगे तो ये टू टू कैंसिल हो जाएंगे। अंडर रूट के अंदर यहां पर क्या है, वो ऊपर आएगा माइनस वाला वैल्यू, और यहां पे प्लस वाला वैल्यू नीचे आएगा। सो हमारा जो अंडर रूट के अंदर टर्म बनेगा वो कितना है, two minus root two upon two plus root two. All you need to do is simplify this by doing rationalization and see कि आपका आंसर यहां पे रूट टू माइनस वन बन रहा है क्या, ठीक है। एक काम आप कर सकते हो, यहाँ पे ऊपर नीचे रूट टू से पहले डिवाइड कर सकते हो। आपको याद है हमने यहाँ पे ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई किया था, ठीक है। तो यहाँ पे रूट टू से डिवीजन भी हो जाएगा। अगर आप रूट टू से पहले डिवाइड कर लोगे तो आपके इसमें कितना आएगा, root two minus one upon root two plus one, ठीक है। एंड अब आप यहाँ पे रैशनलाइजेशन करो, रैशनलाइजेशन करोगे तो आपको यहाँ पे root two minus one I hope दिख गया होगा। क्या मल्टीप्लाई करना है आपको, अंडर रूट के अंदर ही अंदर रूट टू माइनस वन ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है। डिनोमिनेटर आपका वन बनेगा, न्यूमरेटर में परफेक्ट स्क्वायर आएगा तो अंडर रूट के बाहर आ जाएगा, ठीक है। So these are the three new values जो आपको अब याद हो जानी चाहिए। 22.5 is one of the standard angles जिसके वैल्यूज हम याद अब कर चुके हैं, ठीक है, या फिर समझ चुके हैं एटलीस्ट अभी तक, ठीक है। नेक्स्ट जो हमें यहाँ पे याद करनी है that is again a very interesting value which is 18 degrees.
अब हम यहाँ पे 18 डिग्रीज को भी स्टैंडर्ड एंगल बोल रहे हैं, साइन 18 डिग्रीज। और साइन 18 डिग्रीज का वैल्यू काफी अच्छा है, यहाँ पे root five minus one upon four इसका वैल्यू निकल कर आता है, ठीक है। सो ये कहां से आया, इसका डेरिवेशन एक्चुअली अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है। हम यहां पर सबसे पहले आइडेंटिफाई करना चाह रहे हैं कि पिछली बार जैसे हमारे पास में 22.5 जो था वो जो है एक मैनेजेबल एंगल क्यों था, हम इसकी वैल्यू क्यों फाइंड कर पा रहे हैं, क्योंकि इसका 2 टाइम्स करने पे एक अच्छा आंसर आ रहा है, इसका 2 टाइम्स करने पे एक अच्छा आंसर आ रहा है जिसकी वैल्यू हमें पता है, इसलिए फिर हम यहाँ पे जो है थोड़ा सा जो है कन्वर्ट कन्वर्जन्स कर रहे हैं और यहाँ पे हमने आंसर तक पहुंच पा रहे हैं, 22.5 तक पहुंच पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर फिर से अगर आपको 18 डिग्रीज की वैल्यू निकालनी है, अगर आपको साइन 18 डिग्रीज की वैल्यू निकालनी है जो एटलीस्ट 22.5 के कंपैरिजन में थोड़ी बेटर दिख रही है, है ना, 22.5 वाली जो वैल्यूज है उसके अंदर तो अंडररूट के अंदर अंडररूट आ रहा है, यहाँ पे एटलीस्ट एक सिंपल अंडररूट आ रहा है, ठीक है, it is better than 22.5 वाले साइन और कॉस के वैल्यूज, ठीक है। सो, यहां पर साइन 18 की वैल्यू अगर आपको निकालनी है तो फिर से यहां पर अगर आप थीटा अपना 18 मानते हो तो आपको बेसिकली साइन थीटा फाइंड करना है। अगर आप यहां पे थीटा की वैल्यू 18 डिग्रीज मान रहे हो मतलब आपको साइन थीटा फाइंड करना है। अब यहां पे आप एनालाइज ये करो कि यार 18 डिग्रीज का कौन सा मल्टीपल एक अच्छा एंगल बनता है, तो 18 का 5 करने पे आपको 90 मिलता है, ठीक है। इसलिए हम यहां पर 5 थीटा का सहारा ले रहे हैं, तो हमारे पास में कितना आएगा, ऐसे कुछ एक्सप्रेशन क्रिएट होगा। अब प्रॉब्लम लेकिन यह है कि पिछली बार तो मैंने क्या किया था, दोनों साइड कॉस ले लिया था। इस बार अगर मैं दोनों साइड कॉस लेने के बारे में सोचूंगा लेट अस से, तो यहां पर कॉस 5 थीटा का फॉर्मूला मुझे नहीं पता है, ठीक है। लेकिन यहां पे एक चार्ज, एक चीज हम यहां पे फिर से नोटिस कर सकते हैं, वो क्या है कि 5 is actually combination of 2 and 3। हम यहां पे बेसिकली 5 थीटा को ब्रेक कर सकते हैं दो पार्ट्स में, which is 2 theta plus 3 theta, right, and then we can take 3 theta on the other side, so we are left with 2 theta is equal to 90 degrees minus 3 theta, ठीक है। ये अपनी काफी काम की इक्वेशन है, है ना, which is actually theta where theta is representing 18 degrees. बार बार 18 डिग्रीज लिख के अच्छा नहीं लगेगा, है ना, यहाँ पर थीटा के टर्म्स में हम अपना कैलकुलेशन करेंगे तो वो ज्यादा अच्छा लगेगा हमें, ठीक है। Alright, so what I am doing now is I am taking sine both sides. इस बार मैं साइन लेना चाह रहा हूं दोनों साइड। अगर मैं दोनों साइड साइन लेता हूं तो होगा क्या, मेरे पास में अब बनेगा sine 2 theta is equal to sine of 90 degrees minus 3 theta. So ये तो हो जाएगा हमारा cos theta. Cos 3 theta कितना हो जाएगा, कॉस 3 थीटा, जिसका फॉर्मूला हमें पता है, ओपन करते आता है, और इस साइड हमारे पास में साइन 2 थीटा बचा है, इसका भी फॉर्मूला हमें ओपन करते आता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली सही किया हमने, हमने क्या किया, अपने 5 थीटा को दो पार्ट्स में ब्रेक किया। चमक रहा है इतना सारे बच्चों को, यस, हाँ जी। तो ये आपके पास में अगर ओपन करोगे तो 2 sine theta cos theta, 2 sine theta cos theta किसके इक्वल जा रहा है, ये आपका जा रहा है 4 cos cube theta minus 3 cos theta.
सो मैं यहां पे अब दोनों साइड कॉस थीटा कैंसिल कर रहा हूं। कॉस थीटा मैं यहां पे दोनों साइड से कैंसिल कर सकता हूं, क्यों? क्योंकि कैंसिलेशन कब नहीं करते हैं, इक्वालिटी के दोनों साइड कैंसिलेशन एक्चुअली नहीं करते हैं। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल देना चाहूं तो x square is equal to two x अगर लिखते हैं, ठीक है, अगर मैं यहां पे एक्स एक्स दोनों साइड से कैंसिल कर दूंगा मुझे एक्स इक्वल टू 2 मिलेगा। लेकिन आप ओरिजिनल इक्वेशन को देखोगे तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के तो दो आंसर आने चाहिए। आपने जो एक्स कैंसिल कर दिया ना वो एक्चुअली अपने आप में एक आंसर था, because x equal to zero is one of the answers, ठीक है। तो क्योंकि हमारे पास में इस तरह की गुंजाइश होती है इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि इक्वेशन के दोनों साइड इस तरह से कैंसिलेशन मत किया करो, ठीक है, क्योंकि यहां पे x equal to 0 भी एक पॉसिबिलिटी है जो आप लूज आउट कर जाओगे अगर आपने वेरिएबल को हटा दिया तो। But if I am pretty sure कि यार मैं जो यहां पे कैंसिल कर रहा हूं वो बेसिकली जीरो है ही नहीं, जैसे कि अगर मैं यहां पर इक्वेशन आपको दे रहा होता four x square is equal to two x, तो आप यहां पे फॉर श्योर 2 कैंसिल कर लेते हैं ना। क्यों 2 कैंसिल कर लेते हैं? क्योंकि आपको पता है कि 2 जो है वो जीरो नहीं है, जो 2 है वो जीरो नहीं है, इसलिए आप यहां पे कैंसिलेशन कर सकते हो। अगर आपका जो यहां पे अननोन है जो कैंसिल कर रहे हो वो अगर जीरो हो सकता है तो हमने कैंसिलेशन नहीं करना चाहिए इक्वेशन में दोनों साइड। ये हमारा बिल्कुल बेसिक नॉलेज होता है इक्वेशन सॉल्विंग का। अब मुझे यहां पर क्या पता है, मुझे पता है कि यार मेरा जो थीटा है ना वो तो 18 डिग्रीज है। अगर मैं यहां पे 18 डिग्रीज का कॉस देखता हूं तो कॉस 18 डिग्रीज तो मेरा जीरो हो ही नहीं सकता ना, कॉस 18 थोड़ी जीरो होगा, कॉस 18 कुछ तो होगा, ठीक है, कॉस 18 कुछ तो होगा। मुझे पता है कि नॉन जीरो क्वांटिटी है इसलिए मैं यहां पे दोनों साइड से अभी कॉस कैंसिल कर सकता हूं, ठीक है। Since cos theta is not equal to zero, since theta is equal to 18 degrees, since theta is equal to 18 degrees, ठीक है। तो हमें पता है कि नॉन जीरो क्वांटिटी, तो मैं इसको कैंसिल एक्चुअली कर सकता हूं दोनों साइड से। So if I do that, देखो यहां पर क्या होगा, अरे आ जाओ, ओके, हमारे पास में क्या बनेगा इस केस में, कैंसिलेशन के बाद में 2 sine theta is equal to 4 cos square theta minus 3। तो मेरे पास में अब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है फिर से रेडी हो गई है, लेकिन उसको एक स्टेप अभी और दूर है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो मैं इस्तेमाल करना चाह रहा हूं। मुझे यहां पे कॉस स्क्वायर को चेंज करना है साइन स्क्वायर में, ताकि साइन को मैं टी डाल के अपनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जनरेट कर पाऊं, ठीक है। और अगर मैं साइन में चेंज कर लूंगा और साइन थीटा को ही अगर मैं टी डाल रहा हूं तो मुझे एक्चुअली टी ही फाइंड करना होगा, साइन थीटा ही तो मुझे फाइंड करना है, मतलब मुझे टी ही यहां पर फाइंड करने की जरूरत है। Alright, so let us begin our calculation in that direction. यहां पर मैं बोल रहा हूं कि आप ये जनरेट कर लो कि 2 sine theta is equal to 4 के अंदर मल्टीप्लीकेशन में 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा और अलग से माइनस थ्री, ठीक है। तो आपके पास में क्या बन रहा है, 2 sine theta is equal to 4 minus 4 sine square theta and minus three, ये दोनों कंबाइन होकर 1 बनेंगे, ये लेफ्ट हैंड साइड में आएगा तो कितना हो जाएगा 4 sine square theta and plus 2 sine theta is equal to 1, is equal to 1, 3 और 4 का यहाँ पे कॉम्बिनेशन, उसको लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे तो माइनस वन हो जाएगा।
अच्छा तो बढ़िया बात है, है ना। यहां पर मैं डायरेक्टली फॉर्मूला अप्लाई कर दूं, टी वगैरह सब्स्टिट्यूट करने की जरूरत नहीं है ना। मुझे पता है कि यहां पर अल्टीमेटली क्वाड्रेटिक किसमें है, साइन थीटा में, तो आंसर जो निकल कर आएगा वो साइन थीटा का आंसर निकल कर आएगा, ठीक है। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या बनेगी, minus b plus minus under the root b square minus four A C, minus four A C अगर करोगे तो यहाँ पे प्लस सिक्सटीन बनेगा। ध्यान से एक बार सारे बच्चे कैलकुलेशन कर लेना अगर आपको जल्दी से क्लिक नहीं कर रहा है तो। केवल मैंने यहाँ पे क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला इस्तेमाल कर है और कुछ यहाँ पे मैंने बड़ा काम नहीं किया है, ठीक है, ऑल राइट। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब तक हम नहीं करते हैं ना खुद से, तो हमें ऐसा लगता है कि यार ये तो कुछ अलग तो नहीं कर दिया, नहीं कुछ भी अलग नहीं किया है, ठीक है। Minus b plus minus under the root b square minus four A C upon two A, यहाँ पर मैंने फॉर्मूला अप्लाई किया है, ठीक है। तो ये जो आपके इसमें रूट ट्वेंटी है ये क्या बनता है, टू रूट फाइव बनता है। तो यहाँ पर आपका सिंप्लीफिकेशन अब आगे चल के होने वाला है। साइन थीटा ही एक्चुअली आपको निकालना था, minus two plus minus two root five upon eight है। आप दोनों ऊपर नीचे से अगर टू कैंसिल करोगे minus one plus minus root five upon four आएगा। And now again we need to decide कि यहाँ पर प्लस वाला वैल्यू रखना चाहिए मैंने कि माइनस वाला वैल्यू रखना चाहिए। तो यार माइनस वाला वैल्यू तो फिर से हम डिस्कार्ड कर देंगे, ये सुनो हमें फिर से पता है कि साइन 18 पूछा जा रहा है यार, यहाँ पे साइन थीटा, थीटा क्या है आपका, थीटा तो आपका 18 डिग्रीज है। अब ये जो है आपका नेगेटिव वैल्यू तो होगा नहीं क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो हम यहाँ पर माइनस वाले को फिर से इग्नोर करेंगे एंड फाइनली हम यहाँ पर रिपोर्ट करेंगे कि साइन 18 कितना है, ठीक है। साइन 18 मतलब साइन थीटा ही कितना है यहाँ पर, ये रूट फाइव प्लस के साथ में आ गया minus one upon four. This is the value that we want to learn now. Root five minus one upon four, clear है, ऑलराइट। यहां पर लेकिन जो आइडिया है कैलकुलेशन का वो काफी इंटरेस्टिंग है। यहां पर हमने 18 डिग्रीज निकालने के लिए पहले 5 टाइम्स जो है उसके बारे में सोचा और फिर वो 90 बना, फिर उसके भी दो टुकड़े किए, दो टुकड़े करके एक साइड 2 थीटा को रखा, एक साइड 3 थीटा को रखा, दोनों साइड साइन लिए, तो यहाँ पर हमारे पास में कॉस का भी आंसर था, कॉस 3 थीटा क्या होता है वो हमने अप्लाई कर लिया, साइन 2 थीटा का भी आंसर था, कॉस थीटा कैंसिल भी करते आ गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। काफी स्मूथ यहाँ पर जो है कैलकुलेशन एक के बाद एक होती जा रही है, ठीक है। So root five minus one upon four हम सबको याद होना चाहिए, साइन 18 डिग्रीज का ये वैल्यू है। इंटरेस्टिंगली इनफ हमें क्योंकि यहां पे अभी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का आइडिया है तो हम यहां पर एक चीज और लिख सकते हैं। ये जो आपने साइन 18 लिखा है ना, this is actually equal to cos 72 also. जैसे कि साइन 30 और कॉस 60 का आंसर सेम होता है, जैसे कि साइन 60 और कॉस 30 का आंसर सेम होता है, क्योंकि यहां पर आपके जो एंगल्स हैं उनका सम करके 90 बन रहा है, ठीक है। वैसे ही 18 के साथ में, अ, 72 का सम करके 90 बन रहा है, ठीक है। इसीलिए आपका ये जो आंसर है अगर कभी जरूरत पड़ती है तो आप इसको साइन नहीं कॉस, कॉस 72 डिग्रीज के बराबर है ऐसा भी बोल सकते हो। आपको कॉस 72 का वैल्यू भी इतना ही मिलेगा, root five minus one upon four. Clear? Alright, so in this page we have done basically two different angles. We have done 18 degrees as well as 72 degrees. 18 degrees as well as 72 degrees. ठीक है?
ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अपने नेक्स्ट चैलेंज की तरफ बढ़ते हैं। Next challenge is to understand कि कॉस ऑफ 36 डिग्रीज का वैल्यू कितना होता है। सो ये आपका फिर से जो है काफी एक जैसे एक जैसे वैल्यूज दिख रहे हैं। इस बार ये root five plus one upon four बन रहा है, इस बार ये root five plus one upon four बन रहा है। लेकिन यहाँ पे एक बार और सारे बच्चे ध्यान से देखें कि इस बार हमारा एंगल चेंज हो गया है, है ना। ऐसा नहीं है कि यहां पर अभी भी हम कॉस 18 की बात कर रहे हैं, कॉस 18 की बात नहीं कर रहे हैं, हम कॉस 36 की बात कर रहे हैं, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे 36 को थोड़ी देर के लिए अगर थीटा बोलता हूं, ठीक है, या फिर आप यहां पे ध्यान से सोचो कि अगर मैं, आ, अगर मैं यहां पर 18 को ही थीटा बोलूं, सोच के देखना जरा यहां पे, अगर मैं यहां पर 18 को ही थीटा बोलूं तो कैसा दिखाई देगा ये? कॉस 36 डिग्रीज मुझे बेसिकली कैलकुलेट करना है, कॉस 36 डिग्रीज मुझे कैलकुलेट करके बताना है कि ये इतना होता है। तो मैं यहां पे अपना दिमाग लग रहा हूं कि यार 36 जो है किसके साथ में रिलेटेबल है, तो 36 एक्चुअली 18 के साथ में बड़े अच्छे तरीके से रिलेटेबल है, ये तो 18 का डबल है, ठीक है। तो मैं ये स्टेप ले सकता हूं कि यार ये जो है ना आपको जो चाहिए ये तो cos of 2 times of 18 degrees demand की जा रहा है, तो मतलब cos 2 theta, cos 2 theta जिसमें से मुझे साइन वाला इक्विवेलेंट इस्तेमाल कर लेना चाहिए cos 2 theta का। अगर cos 2 theta का मैं साइन वाला इक्विवेलेंट इस्तेमाल करता हूं तो ये बनेगा 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर 18 डिग्रीज, और साइन 18 का वैल्यू हमें पता है, cos 18 का वैल्यू अभी हमने डिस्कस नहीं किया है और मैं करने भी नहीं वाला हूं। आपको चाहिए तो बुक्स में अवेलेबल होता है, आप खुद से कैलकुलेट भी कर सकते हो, लेकिन उसको याद रखना अपने आप में इतना टीडियस है, है ना, कोई याद करता नहीं है, मैं बताते रहता हूं, कोई याद नहीं करता तो मैं बताता भी नहीं, ठीक है। ऑलराइट, तो आप यहाँ पे लेकिन जो है 18 डिग्रीज, 36 डिग्रीज, ये जो स्टैंडर्ड वैल्यूज है, अगर आप तीनों ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज अगर निकाल के याद करना चाह रहे हो तो नि-, निकाल लेना और याद भी कर लेना, ठीक है, क्योंकि यहां पर निकालना काफी आसान है, राइट। अगर मैं आपसे ये ऑलरेडी डिस्कशन कर चुका हूं कि साइन 18 का क्या वैल्यू होता है, तो कॉस 18 का वैल्यू निकाल लोगे ना आप, कैसे निकालोगे? Sine square theta plus cos square theta equal to 1 होता है, कर लेना। आपको ऑलरेडी यहाँ पे साइन थीटा का वैल्यू पता है, कॉस थीटा का वैल्यू वहां से निकल आएगा, sine square theta plus cos square theta is equal to 1, ठीक है। ऑलराइट, सो ये तो मेरे ख्याल से काम आपके ऊपर थोड़ा सा चलेगा। एंड वैसे ही यहां पर एक बार जल्दी से सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं। एंड यहां पर फिर से हम साइन 36 का वैल्यू याद नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप निकाल लेना साइन 36 का वैल्यू अगर जरूरत पड़ती है तो। कैसे निकालोगे? Sine square 36 plus cos square 36 is equal to 1। Cos 36 का वैल्यू आपको मैं बता रहा हूं, तो साइन का आप खुद से निकाल लेना, ठीक है। ऑलराइट, सो यहां पर अगर मैं अपनी साइन 18 की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा तो मेरा आंसर यहां पे अगले स्टेप में आ जाना चाहिए, ठीक है। तो साइन 18 का वैल्यू होता है हमारे पास में root five minus one upon four का square, and now everything is up to calculations. आप किस तरीके से प्रोसीड करना चाहते हो, रूट फाइव माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन बनेगा, यहाँ पे कैंसिल करके ये 8 होता है, इसको इस तरफ लेके आओ। सो 8 माइनस, ये ओपन करेंगे स्क्वायर तो कितना हो जाएगा, five plus one minus two root five, नीचे आएगा आपके पास में 8, ठीक है। और उसके साथ में यहां पर देखो 8 माइनस सिक्स हो जाएगा तो ये 2 बचेगा, और इसके साथ में माइनस टू रूट फाइव आपके पास में आ रहा है। अच्छा माइनस माइनस प्लस भी हो जाएगा क्या, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, नीचे 8 आएगा, 2 कैंसिल करो तो root five plus one upon four आपको फाइनली नजर आ गया होगा। यस, दिख गया सारे बच्चों को? यस।
Root five plus one upon four, root five plus one upon four. Alright, so these are the standard values which I further want all of you to learn. इतना मैं चाह रहा हूं कि आप याद कर लो, और भी अगर आप करना चाहते हो तो you are free to do that, है ना। आप यहाँ पे और भी बहुत सारे वैल्यूज याद कर सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, लेकिन एटलीस्ट इतनी तो करो। एक बात यहाँ पे फिर से हम डिस्कस कर लेते हैं कि अब 36 अगर हमारे पास में आ गया है तो और कौन सी वैल्यू हमारे पास में आ गई है, इसका मतलब हमारे पास 54 भी इसका मतलब आ गया, ठीक है। लेकिन कौन सा वाला, साइन 54, ठीक है। साइन 54 का वैल्यू एग्जैक्टली कॉस 36 के ही बराबर होता है, ठीक है। तो अगर आपको जरूरत पड़ती तो आप साइन 54 भी यहाँ पे root five plus one upon four के बराबर इस्तेमाल कर सकते हो। And I guess that is it as far as standard values are concern, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो है जल्दी से इस सवाल को आंसर करते हैं और बताते हैं कि क्या आंसर आएगा। जल्दी से बताओ एबीसीडी में से। आपके सामने कुछ तो यहाँ पे चार वैल्यूज लिखी हुई है, tan में लिखी हुई है, tan 9 degrees minus tan 27 degrees minus tan 63 degrees plus tan 81 degrees. क्या यहाँ पर हमने करना चाहिए, फर्स्ट स्टेप क्या करना चाहिए, सोचिए एक बार सारे बच्चे। नए स्टैंडर्ड एंगल्स याद करने का कोई ट्रिक है क्या? रजनी is asking कोई ट्रिक है क्या? ट्रिक तो क्या है, यहाँ पर जो है आपको मल्टीपल टाइम्स उसको पढ़ लेना तो याद हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ पर मान के चल रहा हूँ कि आप लोग जो है केमिस्ट्री में पता नहीं क्या क्या याद कर लेते हो, तो मैं तो केवल पांच वैल्यूज याद करने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे एक बार पढ़ना, एक बार लिख लेना, फिर एक बार पढ़ लेना, फिर एक बार लिख लेना, ठीक है। तो आप अगर ऐसा दो तीन बार करोगे तो आपको याद हो जाएंगे, कभी नहीं भूलोगे। पांच ही तो वैल्यूज है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। एंड, uh, उससे बेटर होता है कि हम क्वेश्चंस में उनको अप्लाई करके देख लें, जैसे कि यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। तो जब हम अप्लाई करते हैं तो हमें और ज़्यादा अच्छे तरीके से याद होती है, तो फॉर्मूले के लिए ज़्यादा ट्रू बैठता है स्टेटमेंट। अगर आप फॉर्मूलेज बार बार अप्लाई करते हो तो आपको फॉर्मूलेज ऑटोमेटिकली याद हो जाते हैं। Okay, so do as many questions as possible. Initially अगर आप अपने शॉर्ट नोट्स साथ में रखोगे तो भी चलेगा, लेकिन विद टाइम आपको जरूरत नहीं पड़ना चाहिए उन शॉर्ट नोट्स को बार बार देखने की, ठीक है। तो यहाँ पर पहला स्टेप जो होना चाहिए, मेरे ख्याल से सभी बच्चों ने थोड़ा सोचा होगा, यहाँ पे सिमेट्री देखी होगी कि यार यहाँ पे दो टर्म्स प्लस साइन के साथ में है और दो टर्म्स माइनस साइन के साथ में है। एंड इंटरेस्टिंगली इनफ यहाँ पर ये जो प्लस साइन के साथ वाले टर्म्स है, इनके अंदर जो एंगल्स है वो भी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स है, मतलब मैं इनको जो है एक जैसे वैल्यूज में चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। सो हमारा पहला आइडिया तो यही होना चाहिए कि हम क्लबिंग किस तरीके से करेंगे, कैसे हम यहाँ पे मर्ज करेंगे अलग अलग टर्म्स को, ठीक है। तो प्लस प्लस वाले को साथ में ले लिया, माइनस माइनस में से भी हम यहाँ पे माइनस कॉमन निकाल लेते हैं। सो 27 degrees plus tan of 63 degrees ऐसा आपके पास में है, ठीक है। So what I am suggesting is कि आप यहाँ पर क्या करो, ये जो 81 डिग्रीज है ना इसको चेंज करो। 81 को आप क्या लिख सकते हो, 90 डिग्रीज माइनस 9, लेकिन tan of 90 degrees minus theta कितना होता है, कॉट थीटा होता है। तो ये क्या बन जाएगा, this is same as cot of 9 degrees, ठीक है। और ये तो आपका tan of 9 degrees है ही, बढ़िया हो गया ये, यहाँ पे एंगल सेम हो गए, मतलब फर्दर मर्ज करने में आसानी हो जाएगी आपको। वैसे यहां पर सोचो कि आपका इन दोनों एंगल्स का सम कितना है, 90 डिग्रीज है, मतलब आप 63 को क्या लिख सकते हो, 63 को आप यहाँ पे 90 माइनस 27 लिख सकते हो। लेकिन जैसे आप यहाँ पे tan के अंदर 90 माइनस थीटा देखते हो, आप इसको क्या लिख दोगे, आप तो इसको कॉट थीटा लिख दोगे। तो कॉट थीटा, थीटा कितना इस्तेमाल किया था आपने, 27 इस्तेमाल किया था, तो ये बन जाएगा आपका कॉट ऑफ 27 डिग्रीज। ये वाली बात पकड़ में है सारे बच्चों को। अलाइड एंगल्स हम इससे बहुत ज्यादा हाई लेवल पे इस्तेमाल कर चुके हैं, ये तो कुछ भी नहीं है जो मैं यहाँ पे अभी ओरली सॉल्व कर रहा हूं आपके साथ में, ठीक है। ओरली हो जाना चाहिए अभी तक आते आते। नेक्स्ट स्टेप हमारे यहाँ पर क्या होगा, tan और कॉट यहाँ पे इन्वॉल्व है, साइन कॉस में चेंज करते हैं। साइन कॉस में अगर मैं इसको चेंज करूंगा तो मेरे पास में क्या बनेगा, sine of 9 degrees upon cos of 9 degrees, और यहां पर हो जाएगा cos of 9 degrees upon sine of 9 degrees. तो जैसे ही आप यहाँ पे एलसीएम लोगे, न्यूमरेटर में बनेगा sine square plus cos square, मतलब 1। डिनोमिनेटर में यहाँ पे साइन कॉस का प्रोडक्ट, साइन कॉस साथ में आ रहा है, मतलब हमारी जो है बत्ती जल जानी चाहिए दिमाग में कि यार ये जो है साइन 2 थीटा में कन्वर्ट होने लायक एक्सप्रेशन बन गया है, ठीक है। और वैसे यहां पर देखना आपके उसमें यहां पर जो है साइन कॉस में चेंज करके फिर से न्यूमरेटर में आपका 1 बनने वाला है, sine of 27 degrees upon cos of 27 degrees and plus cos of 27 degrees upon sine of 27 degrees, ठीक है। अगर आप यहां पर भी एलसीएम लोगे तो sine square 27 plus cos square 27 यहां पे 1 बन जाएगा। डिनोमिनेटर में फिर से आपका साइन इंटू कॉस वाला कॉम्बिनेशन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो साइन इंटू कॉस वाले कॉम्बिनेशन के साथ में करना क्या होता है, 1 अपॉन आपके उसमें अगर sine 9 degrees into sine into cos 9 degrees है, ठीक है। तो यहां पे 2 मिसिंग लग रहा है आपको, जिनको फॉर्मुलेज याद है उनको ऑलरेडी दिख गया होगा कि यहां पे 2 मिसिंग है, तो हम ऐसा करते हैं 2 ऊपर नीचे पहले मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। जिनको याद नहीं है वो पूछेंगे कि सर आपने कैसे सोचा, मैंने तो यही सोचा कि फॉर्मूला कैसे बन सकता है, ठीक है। इसके अंदर कोई ऐसे अप्रोच डेवलप कैसे की सर आपने, या ऐसा कुछ है ही नहीं। आपको अगर फॉर्मूला पता है तो आप खुद ही सोच लोगे कि यहाँ पे जो है 2 मिसिंग है, 2 यहाँ पर नीचे भी आ जाता तो मजा आ जाता, हमारा फॉर्मूला कंप्लीट हो जाता, तो हमारे पास में है नहीं तो हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेंगे। और वैसे यहाँ पर भी 2 होता तो मजा आ गया होता, तो है नहीं तो ऊपर नीचे हम खुद से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो आपके यहाँ पर न्यूमरेटर में क्या बनने वाला है, 2 नीचे आएगा आपके उसमें कितना, sine of 18 degrees. Sine 18 actually अच्छी वैल्यू है, ये अब, अब से हमारी स्टैंडर्ड वैल्यू है, तो ये देख के हम खुश होंगे अगर किसी क्वेश्चन में जनरेट होती है तो, ठीक है। एंड माइनस टू अपॉन यहां पर बन रहा है आपके उसमें साइन ऑफ 54 डिग्रीज, 54 फिर से हमारे लिए स्टैंडर्ड वैल्यू है, ये देख के हम खुश होंगे अगर किसी भी क्वेश्चन में डेवलप होती है तो, ठीक है। अब यहां पर हमें दोनों आंसर्स याद है तो यहां पर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। साइन 18 का आंसर हमने याद किया है root five minus one upon four, वो यहां पर आ जाएगा। उसके बाद में आप यहां पे क्या याद कर पा रहे हो कि साइन 54 कहां बना था, कॉस 36 के साथ में बना था, कॉस 36 और साइन 54 का सेम आंसर है, ठीक है। तो यहां पर आप कौन सा वाला आंसर आएगा, इसका मतलब प्लस वाला यहां पे आंसर आपको सब्स्टिट्यूट करना है। इसको सिंप्लीफाई करो, आपका फाइनल आंसर आएगा। कितना आंसर आया सारे बच्चों का, एक बार बताएं सारे बच्चे।
यस, 4 आंसर आया, बहुत बढ़िया। इसको सिंप्लीफाई करके आपको इसमें 4 निकल कर ही आने वाला है। एक बार देख लेते हैं, बाकी बच्चे भी यहाँ पे ध्यान से देखो, ये ऊपर जाके 8 बनाएगा, ये ऊपर जाके 8 बनाएगा, 8 8 आप यहाँ से कॉमन निकाल सकते हो। So 8 into one upon root five minus one minus one upon root five plus one. अगर आप यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करोगे, न्यूमरेटर में आपके इसमें root five plus one minus आपके इसमें रूट फाइव प्लस वन ऐसा आने वाला है। नीचे A square minus B square से यहाँ पे 4 बनने वाला है, 4 से ये कैंसिल होकर 2 बनेगा और ये दोनों भी यहाँ पे रूट फाइव कैंसिल होकर 2 बच रहा है, इसलिए आपको ओवरऑल आंसर 4 आएगा। ठीक है, कैलकुलेशन फिर से अगर आपको लगा है कि मैंने बहुत जल्दी कर दिया या आपको लग रहा है कि, अ, आपने खुद से करके देखना चाहिए, बिल्कुल करो, है ना। जितने आप क्वेश्चंस खुद से सॉल्व करोगे उतना ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ हाँ ये ऐसा ही होना चाहिए था। ऑलराइट, वैसे तो जल्दी नहीं किया मैंने, बहुत आराम से किया, ठीक है, मैंने काफ़ी आराम से किया, लेकिन हो सकता है किसी बच्चे को लगे कि सर ये क्या कर दिया आपने, तो आप खुद से सॉल्व करोगे तो आप भी यही करोगे जो मैंने किया, ठीक है। Alright, so do it on your own, आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। ऑलराइट, एक और सवाल करते हैं। ये वाले सवाल के बारे में क्या ख्याल है? इसके अंदर 4 टर्म्स हैं, पिछले वाले सवाल में भी 4 टर्म्स थे, लेकिन इस बार पावर भी है, इस बार साइन की पावर 4 भी है साथ में। लेकिन इस बार भी क्या एंगल्स हमें कुछ अच्छे दिखाई दे रहे हैं? लास्ट क्वेश्चन में भी हमारे पास में एंगल्स काफी अच्छे थे, है ना। 9 के साथ में 18 का पेयर, 81 का पेयर अच्छा बन गया था, 27 के साथ में भी 63 का पेयर अच्छा बन गया था, ठीक है। तो क्या ये भी कुछ पेयरिंग में जा सकते हैं क्या? एक बार सबसे पहले आपने वो चेक करना चाहिए, ठीक है। Then we will somehow try to fit in the formulas that we have learned today. Pi by eight, three pi by eight, five pi by eight, seven pi by eight, हमने अगर पेयरिंग करना है, एडिशन अगर हमने करना स्टार्ट करना है, ठीक है, तो कौन कौन सा पेयर हमने रेडी करना चाहिए यहाँ पे? Okay, sir how many more lectures are there, Vinod is asking. आपके यहाँ पे कम से कम 14 टू 15 लेक्चर्स होने वाले हैं trigonometry के अंदर। trigonometry काफ़ी बड़ा है, है ना। और ये जो आप, मैं 14-15 लेक्चर्स की बात कर रहा हूँ, this does not include equations. Equations के 3-4 लेक्चर्स अलग से होंगे आपके, ठीक है। सो trigonometry अपने आप में एक पूरा आपने यूनिट मानना चाहिए, ये एक चैप्टर नहीं है, ये एक पूरी यूनिट है, ठीक है। तो इसमें समय तो देना पड़ता है। ऑलराइट, एदास गुप्ता इलेवेंथ के लिए, एदास गुप्ता ऑब्जेक्टिव वाली इलेवेंथ के लिए नहीं है वो, तो मतलब ऐसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ही वो। ओके, बी आंसर आ रहा है इसका, इसका आंसर बी आ रहा है। अच्छा नहीं, एक बार चेक करना बेटा, बी आंसर नहीं है इसका। Pi by eight and seven pi by eight, yes Rajni बिल्कुल यहाँ पर आपका जो पेयरिंग है आपने सही ढूंढ लिया है। हमारे यहाँ पर पेयरिंग पाई बाय एट और सेवन पाई बाय एट का बिल्कुल सही है, ठीक है, क्योंकि आप इनको ऐड करके देखो ना क्या हो रहा है। आपको या तो ऐड करके फायदा मिलना चाहिए पेयरिंग में या फिर सब्ट्रैक्ट करके फायदा मिलना चाहिए, ठीक है। This is what you should learn now. हम यहाँ पे जब इन दोनों को ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर पाई बनते हुए दिख रहा है क्या सारे बच्चों को?
है ना। सेवन और वन न्यूमरेटर में एट बन जाएगा, डिनोमिनेटर में तो एट पहले से है, एट एट कैंसिल हो जाएगा, इसका आंसर पाई आएगा, ठीक है। वैसे ही आप यहाँ पे जो दूसरा पेयर है जिसको अच्छे से देख सकते हो that is three pi by eight और five pi by eight. Numerator में भी एट पाई बन रहा है, डिनोमिनेटर में एट है, पाई पाई यहाँ पर एट एट कैंसिल हो जाएगा, पाई आपका यहाँ पे वैल्यू क्रिएट होगा। मतलब मैं यहाँ पे कन्वर्ट कर सकता हूं एक एंगल को दूसरे एंगल में, ठीक है। मैं सेवन पाई बाई एट को क्या लिख सकता हूं, मैं सेवन पाई बाई एट को pi minus pi by eight लिख सकता हूं। मैं फाइव पाई बाई एट को क्या लिख सकता हूं, मैं pi minus three pi by eight लिख सकता हूं। तो लिखते हैं और देखते हैं कि क्या चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। ऑब्वियसली कुछ तो सिंप्लीफाई हो ही जाएगा ना यार। देखो पहली बात तो आपका एंगल छोटा हो गया, आगे कुछ सिंप्लीफाई होना हो, आपने खुशी किस बात की मनानी चाहिए कि यार ये सेवन पाई बाई एट था, इसका वैल्यू अब मैं पाई बाई एट में कन्वर्ट कर लूंगा, आगे जाके और भी ज्यादा फायदा हो जाएगा। लेकिन कम से कम अगर इतना भी हो रहा है तो भी हमने खुश हो जाना चाहिए। जैसे कि पिछले वाले सवाल में क्या हो रहा था, एटी वन की जगह अब नाइन आ गया, एटी वन की जगह नाइन आ गया, सिक्सटी थ्री की जगह ट्वेंटी सेवन आ गया। ये अपने आप में एक विन है, ठीक है, कि हम छोटे एंगल्स में अपने जो है क्वेश्चन को चेंज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में हमें कुछ ना कुछ जो है आगे फर्दर मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले दो एंगल्स तो ऑलरेडी आपके छोटे वाली कैटेगरी में, राइट। आपका जो पहला वाला एंगल है वो साइन की पावर फोर पाई बाई एट वाला टर्म, उसको वैसे रहने दो, वैसे ही साइन की पावर फोर थ्री पाई बाई एट को ऐसे रहने दो, लेकिन फाइव पाई बाई एट को हम चेंज करना चाह रहे हैं। यहां पर हम साइन की पावर फोर इसको पाई माइनस कितना लिखना चाह रहे हैं, फाइव पाई बाई एट वाले टर्म को pi minus three pi by eight लिखना चाह रहे हैं, ठीक है। ऐसा आपको देखना स्टार्ट करना है। और वैसे ही लास्ट वाले टर्म को साइन की पावर फोर के साथ में pi minus pi by eight लिखना चाह रहे हैं। तो sine of pi minus theta कितना होता है, sine theta. Sine of pi minus anything कितना होता है, साइन ऑफ that thing, ठीक है। Sine of pi minus theta is sine theta. तो जैसे ही आप इसको साइन थीटा बोलोगे ये कितना बनेगा, आपका यहां पर जो टर्म बनना चाहिए साइन की power four pi by eight plus sine की power four three pi by eight, ठीक है, एंड प्लस ये आपका बन जाएगा साइन की power four three pi by eight फिर से, और ये कितना बन जाएगा साइन की पावर फोर पाई बाई एट फिर से। ये तो पहले भी था ना और ये भी पहले था, मतलब ये दोनों ऐड हो जाएंगी चीजें और ये टू टाइम्स हो जाएगा। अभी एक्सप्रेशन टू टाइम्स हो गया। तो पहले आपका क्वेश्चन जो है वो चार अलग अलग टर्म्स वाला था, अब आपने जब ये चेंज किया तो ये दो टर्म्स वाला क्वेश्चन बन गया, तो अच्छी बात है, ठीक है। तो हमें यहां पर अब जो एक्सप्रेशन मिल रहा है वो क्या है, टू टाइम्स ऑफ साइन की power four pi by eight plus sine की power four three pi by eight. अब हमारे पास में अगर ये दो ही एंगल्स बचे हैं तो यहां पर आपको चेक भी इन दोनों के ही ऊपर करना चाहिए ना कि इनमें कुछ हम कर सकते हैं क्या काम। तो इसमें क्या काम कर सकते हो, एक बार फिर से देख सकते हो कि इनमें, इनमें कोई अच्छा रिलेशन आ रहा है क्या। हम यहां पर देखते हैं कि पाई बाय एट और थ्री पाई बाय एट को ऐड करके क्या बनता है, ठीक है। This is what now we should observe about these angles. ये साथ में अगर दिए गए हैं तो क्वेश्चन बनाने वाले ने कुछ सोच के दिए, कुछ अच्छा बन रहा होगा, एक बार करके देखो, ठीक है। तो pi by eight plus three pi by eight अगर आप यहाँ पे करते हो तो आपको मिलता है four pi by eight. Four pi by eight मतलब कितना हो जाता है, पाई बाय टू हो जाता है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, बढ़िया बात है, मतलब साइन किसमें चेंज होगा, कॉस में चेंज होगा। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स अगर आपको डायरेक्टली ऐसा बोलते आ रहे तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं बोलते आ रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अभी भी यहां पर थ्री पाई बाई एट को चेंज कर सकते हो in terms of pi by eight, ठीक है। तो वाला स्टेप करके देखते हैं यहां पर क्या होगा। ये टू टाइम्स ऑफ, एक तो आपका छोटा एंगल है और यहां पर आपका साइन के साथ में कितना आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा आपका इसमें थ्री पाई बाई एट के प्लेस में क्या लिखना चाह रहा हूं मैं, pi by two minus pi by eight, क्योंकि ये सही है, ये कैलकुलेट करके देखो यही आता है, ये कैलकुलेट करके यही आएगा, तो मैंने अभी तो कुछ चेंज किया ही नहीं है। लेकिन अब मैं चेंज करूंगा, अब मैं बोलूंगा कि यार sine of pi minus theta दिख रहा है मुझे, तो sine of pi minus theta कितना होता है, ये तो कॉस थीटा होता है, तो बढ़िया बात है, हमारे पास में सेम एंगल में एक जगह कॉस आ रहा है, एक जगह साइन आ रहा है, टू टाइम्स ऑफ कितना हो जाएगा, साइन की power four pi by eight plus cos की पावर फोर पाई बाई एट। क्या मैं इसका कुछ कर सकता हूं? अगर आपको अभी यहां पर क्लिक नहीं कर रहा है क्या कर सकते हैं, तो आप यहां पर पाई बाई एट को थोड़ी देर के लिए थीटा बोलो, आपको अपने आप चमक जाएगा, क्योंकि आपको अपनी दसवीं क्लास याद आ जाएगी, ठीक है। लेट, अगर किसी को चमक गया है तो बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं चमका तो ये काम करो, let theta is equal to pi by eight. So why what I what I am trying to solve now is sine की पावर फोर थीटा प्लस कॉस की पावर फोर थीटा, ये तो आपने पहले बहुत बार सॉल्व किया हुआ है, ये सुनो, क्योंकि आप अगर इसको सॉल्व करना चाहते हो तो आप क्या बोलते हो कि ये टर्म्स कहां जनरेट होती हैं, ये sine square theta plus cos square theta के होल स्क्वायर में जनरेट होती हैं, लेकिन इसके साथ में एक और एडिशनल टर्म आएगा टू ए बी वाला, वो हम अलग से सब्ट्रैक्ट भी कर लेते हैं, ठीक है। A square plus B square, A square plus B square plus two A B यहां पे एडिशनल टर्म आएगी, तो हम यहां पे उसको काउंटर करने के लिए माइनस टू ए बी पहले से लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये वाला ब्रैकेट और ऊपर वाला ब्रैकेट आपका एग्जैक्टली सेम है, लेकिन इससे फायदा क्या हुआ है कि आपका ये जो sine square theta plus cos square theta है, ये तो किसी भी थीटा के लिए वन बनता है, तो हमारे पाई बाई एट के लिए भी ये वन ही बनने वाला है, ठीक है। तो यहां पर क्या आ जाएगा, two into one minus two times of sine square theta cos square theta. Now again one interesting thing that we want to learn here is कि अगर मैं यहां पर स्क्वायर में वैल्यूज देख रहा हूं साइन कॉस साथ में, तो उसके साथ में मुझे अगर फोर मिलता है तो फायदा होता है। तो मैं यहां पर कोशिश करूंगा कि इसके अंदर टू खुद से ऊपर मल्टीप्लाई और टू खुद से नीचे डिवाइड कर लूं। अगर मैं टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करूंगा तो क्या होगा, ये जो मेरे पास में एक्सप्रेशन है ये two sine theta cos theta का होल स्क्वायर है, और two sine theta cos theta क्या होता है, ये तो साइन टू थीटा होता है। Two sine theta cos theta क्या होता है, साइन टू थीटा होता है। तो हो जाएगा one minus one by two, ये नीचे वाला टू अभी दिखाई दे रहा है, और ऊपर वाला हो जाएगा साइन टू थीटा का होल स्क्वायर, मतलब साइन स्क्वायर टू थीटा, ऐसा भी इसको लिख सकते हैं। साइन थीटा का होल स्क्वायर लिखो ब्रैकेट मार के, या फिर इसको directly sine square two theta लिखो, एक ही बात है। पावर आप यहां पे चढ़ा सकते हो या फिर आप ब्रैकेट लगा के अलग से पावर भी लगा सकते हो, ठीक है, ऐसा भी आप कर सकते हो। तो अगर आपका यहाँ पे जो थीटा था वो पाई बाय एट है, तो टू थीटा कितना हो जाएगा, टू थीटा तो आपका पाई बाय फोर हो जाएगा ना। फिर से हमने यहाँ पर जो अभी जेईई मेन का सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व किया, होमवर्क क्वेश्चन, उसके अंदर भी यही हो रहा था, हमें पाई बाय एट दिख रहा था सवाल में, लेकिन अल्टीमेटली जो आपका लास्ट स्टेप जनरेट हुआ उसके अंदर two times of pi by eight generate हो गया, which is pi by four. तो पाई बाय फोर की वैल्यू आप यहां पे इस्तेमाल करो और अपने आंसर को रिपोर्ट करो, ठीक है। यहां पर आपके पास में बेसिकली बना क्या है, pi by four तो साइन पाई बाय फोर कितना होता है, वन बाई रूट टू, उसका स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा one by two, one by two into one by two कितना हो जाएगा one by four, one minus one by four कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर, और two times of three by four कितना हो जाएगा थ्री बाई टू। तो आपका यहां पर जो है बिल्कुल ओरली कैलकुलेशन करके आंसर आता है थ्री बाई टू। ठीक है, क्लियर होता है सारे बच्चों को? Three by two is the final answer. Yes, three by two which is C is our final answer. यहां पर अभी मैंने जो स्टेप्स किए हैं ना, ये आपको हो सकता है थोड़े से ज्यादा लग रहे होंगे, लेकिन एक्चुअली जब आप यहाँ पे प्रो हो जाओगे ना सॉल्व कर करके, ठीक है, तो जितने स्टेप्स मैंने आपको बताया इतने आप करोगे नहीं, ठीक है, क्योंकि आपको ये सब दिख रहा होगा। अच्छा pi by eight, seven pi by eight, हाँ ये तो हम कर चुके हैं, ये तो सेम होता है, ठीक है, और फिर फाइव पाई बाई एट ये भी सेम होता है, चलो तो ये टू टाइम्स हो गया, है ना। ये सारी चीजों में आपको अभी लिख लिख के बता रहा हूं ना, आपको ये कोई भी स्टेप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। You can actually skip three to four steps in this entire calculation जो मैंने यहाँ पर आपको दिखाई है, और आप यहाँ पे फट से अपना आंसर निकाल के बता सकते हो, ठीक है। लेकिन उसके लिए लगेगी प्रैक्टिस, जहां पर आपको ये सारी चीजें दिखने लग जाएंगी, ठीक है। प्रैक्टिस के बाद में pi by eight, seven pi by eight, three pi by eight, five pi by eight, ये कॉम्बिनेशन हैं, ठीक है। क्यों है कॉम्बिनेशन? क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स बन रहे हैं, ये सारी चीजें हमें दिखेंगी, ठीक है। ऑलराइट, क्लियर, ऑलराइट, चलो। सो हम यहाँ पर अभी जो है अपना जो है सब टॉपिक जो है चेंज करते हैं। एक कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट वाला जो यहाँ पर आ, कुछ यूज है उसको देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आ, आपका जो पूरा trigonometry चैप्टर है इसके अंदर आपके पास में क्या क्या है, कुछ तो स्टैंडर्ड फॉर्मुलेज हैं, कुछ आपके पास में वैल्यूज हैं जो इसके पहले जैसे 22.5 के लिए कुछ कुछ वैल्यूज हमने आज निकाली, ठीक है, और फिर कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं। आपको बहुत कुछ याद करना है, ठीक है, इसलिए मैं आपको स्टार्टिंग से बोल रहा हूं, अगर आपने यहाँ पे शॉर्ट notes नहीं बनाए तो आप यहाँ पे जो है भूल जाओगे कि क्या क्या डिस्कस हुआ था, आपको याद भी नहीं रहेगा कि लेक्चर नंबर एट के अंदर कुछ और भी बताया गया था, ठीक है। आप ये मान के चलोगे कि ये तो आ, केवल कौन सा बेसिकली लेक्चर है, ये आपका मल्टीपल एंड सब मल्टीपल का लेक्चर तो है, लेकिन इसके अंदर और भी कुछ चीजें डिस्कस हो रही हैं, जैसे कि ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर मल्टीपल एंगल फाइनली हमारे आंसर में आता है, ठीक है। सो बेस्ट यही होगा कि आप यहाँ पे साइड बाय साइड इसी ऑर्डर में अपने notes भी क्रिएट करते जाएं, ठीक है। ऑलराइट, सो हमारे यहाँ पर जो डिस्कशन है वो भी इस तरह से होने वाला है कि अगर मेरे पास में तीन साइन के वैल्यूज मल्टीप्लिकेशन में है, sine theta into sine sixty minus theta into sine sixty plus theta, तो यार ये कभी भी आपको अगर दिखेगा तो खुश हो जाना, क्योंकि ये कंप्रेस हो जाता है इस छोटे से एक्सप्रेशन में one fourth of sine three theta के अंदर, ठीक है। मतलब यहां पर आपको अगर मैं बताना चाहूं कि हम क्या करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो हम शायद ऐसा कुछ करना चाहेंगे यहां पे कि अगर कोई आपसे पूछ रहा है, अगर कोई आपसे पूछ रहा है कि sine of twenty degree into sine of forty degree into sine of eighty degree कितना होगा, समझ रहे हो सवाल कैसा होगा? सवाल ऐसा होगा, इसके अंदर अब कोई सा भी एंगल अच्छा नहीं है, ट्वेंटी डिग्री भी अच्छा नहीं है, फोर्टी डिग्री भी अच्छा नहीं है, लेकिन आप यहां पर देखो कि अल्टीमेटली आप अगर इसका अरेंजमेंट देखोगे तो वो इस अरेंजमेंट से मैच कर रहा है। अगर आप थीटा की वैल्यू ट्वेंटी डिग्रीज मानते हो तो आप फोर्टी डिग्रीज को कैसा इमेजिन कर सकते हो, जैसे कि सिक्सटी माइनस ट्वेंटी लिखा हुआ है, ठीक है। और 80 डिग्रीज को आप कैसा यहां पे इमेजिन कर सकते हो, जैसे कि 60 प्लस 20 डिग्री लिखा हुआ है, तो बस आपका काम बन गया, आपका काम बन गया, क्योंकि आप यहां पे sine theta sine 60 minus theta and sine 60 plus theta का प्रोडक्ट वाला रिजल्ट इस्तेमाल करोगे और अपना डायरेक्टली आंसर कितना बताओगे, 1/4 ऑफ साइन 3 थीटा। कितना बताओगे, 1/4 ऑफ साइन 3 थीटा, और 3 थीटा कितना हो जाएगा, 3 टाइम्स ऑफ दिस 60 डिग्रीज हो जाएगा, और आप अपने आंसर को finally without much of calculation report कर पाओगे। बात समझ में आ रही है? इंपॉर्टेंस समझ में आ रहा है इस इंपॉर्टेंट रिजल्ट का, इस इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स का, है ना, इंपॉर्टेंट आप इंपॉर्टेंस मेरे ख्याल से इस एग्जांपल से आपको क्लियर हो गया होगा। तो एक बार जल्दी से समझ लेते हैं कि यार ये आया कहां से आया, तो ये दो स्टेप के अंदर है, ठीक है, आया तो ये दो स्टेप के अंदर है। बिल्कुल सिंपल सी बात मैं आपसे करना चाह रहा हूं कि यार आपके पास में अभी एलएचएस है, है ना, और एलएचएस में आपसे अगर मैं बोलूं कि sine of A minus B open करो तो हर कोई ओपन कर लेगा, ठीक है। Sine of A minus B कितना होता है, sine A sine A cos B minus cos A sine B, ये करते आ गया सारे बच्चों को, ठीक है। ए और बी बोलते समय यहां पर मुझे जो जो वैल्यूज पता थी वो मैंने सब्स्टिट्यूट कर दी, जो नहीं पता थी वहां पे थीटा आपको दिखाई दे रहा है। और वैसे ही अगर मैं यहाँ पे आपको sine of A plus B पूछूंगा तो यही आना चाहिए, है ना, लेकिन प्लस साइन के साथ में आना चाहिए। तो इसको जल्दी लिख देते हैं, root three cos theta minus one by two sine theta, ठीक है। ये मल्टीप्लाई करके हमें बेसिकली देखना है कि यहां पर बनता क्या है। तो जैसे आप मल्टीप्लाई करने की कोशिश करोगे तो ये तो A minus B into A plus B है ना, तो ये तो A square minus B square में चेंज होने वाला है। तो कितना हो जाएगा sine theta into A square, A square कितना हो जाएगा three by four into cos square theta minus B square, B square कितना हो जाएगा sine square theta upon four. तो आप अगर यहाँ पे एलसीएम लेके 4 बाहर निकाल दोगे तो आपका आधा काम तो हो गया शायद, आपको यहाँ पे नीचे 4 मिलना स्टार्ट हो गया, ठीक है। 4 अलग निकालते हैं और फिर देखते हैं कि यहाँ पर बचा हुआ टर्म क्या है। आपके उसमें यहाँ पे वन बाई फोर कॉमन निकाल के अभी साइन थीटा के साथ में ये कॉस है, है ना। ऑब्वियसली यहाँ पर अगर मैं साइन 3 थीटा तक जाना चाहता हूं तो मुझे कॉस नहीं चाहिए, मैं इसको साइन में चेंज कर लेता हूं पहले, ठीक है। सो 3 टाइम्स ऑफ कितना बनेगा, 3 times of 1 minus sine square theta और माइनस कितना है साथ में साइन स्क्वायर थीटा एडिशनली आपको नजर आ रहा है, ठीक है। अगर आप यहां पर ब्रैकेट ओपन करते हो तो आपको क्या दिख रहा है, साइन थीटा के साथ में 3 minus 3 sine square theta and minus 1 more sine square theta. तो हमारे पास में टोटल 4 साइन स्क्वायर थीटा है और बाहर एक साइन थीटा भी है। तो अगर ये मल्टीप्लाई होगा अंदर तो क्या हो जाएगा, 1/4 के साथ में 3 के साथ में साइन थीटा आ गया और minus 4 times of sine square की जगह साइन क्यूब थीटा हो गया। यही तो होता है sine 3 theta, 3 sine theta minus 4 sine cube theta. हमने कल के लेक्चर में एग्जैक्टली यही फॉर्मूला देखा था। तो इसको कंप्रेस कर देते हैं, ये कितना हो गया 1/4 ऑफ साइन 3 थीटा के बराबर। फंडा पकड़ में आ रहा है, ठीक है। हमें इस एक्सप्रेशन को अब बार बार सिंप्लीफाई करना ही नहीं है, अभी हमने थ्योरी में सॉल्व कर लिया इसको।
और इसको एज ए रिजल्ट अब हम इस्तेमाल कर लेंगे क्वेश्चंस में, कहीं पर भी अगर जरूरत पड़ेगी हम इसको डायरेक्टली इस्तेमाल करेंगे, 1/4 ऑफ साइन 3 थीटा। क्लियर है? दिखने में अच्छा नहीं लगेगा क्वेश्चन, लेकिन जैसे ही आप ये आइडेंटिफाई कर लोगे आपको एकदम से मजा आ जाएगा कि वाह यार ये तो आपका जो है पेयर बन रहा है, ठीक है। आपके यहाँ पे जेपीपीज जो मैं शेयर करूंगा उसके अंदर कई सारे इंटरेस्टिंग सवाल इसके ऊपर भी आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पे जेपीपीज को भी है ना बहुत डेडिकेटेडली सॉल्व करें, उनके सॉल्यूशंस डायरेक्टली ना देखें, है ना, आपके साथ में, क्योंकि यहाँ पे पीडीएफ हम पहले शेयर कर देते हैं, आप पहले उनको सॉल्व करें और फिर सॉल्यूशन आपका मैच करने के लिए अपने वीडियो लेक्चर को देखें, ठीक है। ऑलराइट, <clears throat> सो क्लियर हो गया सारे बच्चों को, फॉर्मूला याद हो गया, लिख लिया सारे बच्चों ने, sine theta into sine 60 minus theta into sine 60 plus theta is equal to 1/4 of sine 3 theta, ठीक है। और इसी का भाई कॉस में है, इसी का भाई कॉस में, तो इसको अलग से जो है आप डिराइव कर लेना, मैं डिराइव नहीं कर रहा हूं इसको, ठीक है। यहां पे भी क्या करना है आपको, 60 माइनस थीटा, 60 प्लस थीटा के दोनों फॉर्मुलेज ओपन करना है, a square minus b square करना है, सिंप्लीफाई करना है। आपको यहां पर जो है कॉस 3 थीटा में चीजें चेंज होती हुई मिल जाएंगी। तो बिल्कुल सेम एंगल्स का अरेंजमेंट है, बस साइन की जगह कॉस हो गया। Cos theta cos 60 minus theta cos 60 plus theta अगर होता है तो ये 1/4 ऑफ कॉस ऑफ 3 थीटा होता है। इसके लिए सब कुछ साइन में था, इस बार सब कुछ कॉस में है, ठीक है। डिराइव आप कर लेना, अभी के लिए या तो हो ही गया होगा, ठीक है। और अगर मैं यहां पे अब टैन की बात करूं तो टैन का फॉर्मूला क्या होना चाहिए, जल्दी से सोच लो, टैन का फॉर्मूला क्या होना चाहिए, है ना। तो आधे बच्चों ने गलत सोचा होगा। टैन का फॉर्मूला क्या, अगर साइन का फॉर्मूला ऐसा है और आपका जो कॉस का फॉर्मूला है वो ऐसा है, तो टैन का फॉर्मूला कैसा होना चाहिए? तो टैन के फॉर्मूले में वन बाय फोर नहीं आएगा, टैन के फॉर्मूले में वन बाय फोर नहीं आएगा, क्योंकि आप यहां पे डिवाइड करके आंसर निकालोगे ना, ठीक है। आपका जो tan theta into tan 60 minus theta into tan 60 plus theta है वो क्या है, साइन वाला पूरा आंसर अपॉन कॉस वाला पूरा आंसर। तो साइन वाला पूरा आंसर क्या है, ठीक है, यहां पर आपके इसमें sine theta into sine 60 minus theta into sine 60 plus theta, ठीक है, इसके अंदर वन बाई फोर नहीं आता है, बस इतना सा आपको स्टडी करना है। Cos theta cos 60 minus theta into cos 60 plus theta, ठीक है। तो ऊपर भी आपके उसमें यहाँ पे 1/4 के साथ में साइन 3 थीटा आ रहा है और यहाँ पर भी आपके उसमें 1/4 के साथ में कॉस 3 थीटा आ रहा है। सो one by four, one by four basically आपका कैंसिल हो जाता है और आपके उसमें final answer standard tan 3 theta, बस इतना ही बनता है, ठीक है। सो यहाँ पर ये ध्यान रखना वन बाई फोर नहीं आता, ठीक है, ऑलराइट ग्रेट। और अगर मैं यहां पर आप कॉट के लिए पूछूं तो कॉट क्या है, इसी का रेसिप्रोकल है, तो आपका कॉट वाला भी जो है उसके अंदर भी आपका वन बाई फोर नहीं दिखाई देगा, लेकिन अरेंजमेंट आप फिर से यहाँ पे ये वाली इस्तेमाल कर सकते हो। Cot theta into cot 60 minus theta into cot 60 plus theta, आपका यहाँ पर आंसर जो है वो कॉट 3 थीटा के बराबर निकलता है, ठीक है। अ, आप यहां पर जब इस पे बेस्ड क्वेश्चन करोगे ना तो आपको लगेगा यार ये क्वेश्चन कितना डिफिकल्ट है, ये मैं कैसे सॉल्व करूंगा। बट सडनली आपके दिमाग में आएगा ये ऐसा भी कुछ बताया था, एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी बताया था, और आप खुश हो जाओगे, ठीक है, क्योंकि आपको दिख जाएगा कि यहाँ पर जो है सिंप्लीफिकेशन कितना आसान है, ठीक है। So try to do as many questions as possible, ठीक है। उनमें से आपको कुछ क्वेश्चंस इस रिजल्ट के ऊपर भी मिलेंगे, ठीक है। हम एक बेसिक सा क्वेश्चन करके यहाँ पे एटलीस्ट एक बार फॉर्मूला अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। Alright, but it is easier of the questions that you can see on this particular concept जो भी हमने यहाँ पे आपके साथ में डिस्कस किया है ना। बहुत अच्छे सवाल आपको यहाँ पे सॉल्व करने के लिए अभी आगे मिलेंगे। सो uh, so, यहाँ पर आपके इसमें कॉस थीटा uh, दिख रहा है एक 20 डिग्रीज अलग से, लेकिन अब ये तीनों का पेयर देखो, ये तीनों का पेयर इंटरेस्टिंग है क्या? 10 है, 50 है और 70 है। Is this interesting pair? क्या 50 जो है वो 60 माइनस 10 है ये दिख गया, और जो 70 है वो 60 प्लस 10 है ये दिख गया। मतलब आप यहां पे इसको डायरेक्टली कंप्रेस कर सकते हो, इन तीनों को एक ही स्टेप में कंप्रेस कर सकते हो, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, 1/4 of sine of 3 theta which is 10 degrees, तो ये तो 30 डिग्रीज हो गया, समझ रहे हो। आपका क्वेश्चन जो है बिल्कुल अब जो है आसान हो जाता है अगर आपको ये रिजल्ट पता है तो। रिजल्ट अगर नहीं पता तो कैसे करोगे, नहीं कर पाओगे। अगर आपको रिजल्ट नहीं पता तो फिर आप इतने आसानी से तो पक्के से नहीं कर पाओगे, ठीक है। लेकिन पूरी दुनिया कर रही होगी, क्योंकि बाकी पूरी दुनिया को पता है कि ऐसा होता है। इसलिए यहां पे जो थ्योरी पढ़ाई जा रही है which is complete in itself, आपको Unacademy JEE चैनल के ऊपर सब कुछ मिल रहा है। थ्योरी आपको यहां पर जो है आ, कभी भी अगर देखना है तो आप किसी भी रेफरेंस बुक के साथ में कंपेयर कर लेना, it has everything that you need, ठीक है। लेकिन आप अगर खुद से अब याद नहीं करो तो हमारा बताने का फायदा नहीं होगा, ठीक है। तो भाई याद जरूर कर लेना सारे बच्चे। यहां पर साइन 30 आपका कितना बनता है, साइन 30 आपका 1/2 बनेगा, right. So cos 20 degrees plus 8 into one by four के साथ में 1/2 बनेगा, तो ये 8 8 कैंसिल होके आपके उसमें 1 बचने वाला है, और नीचे आपके उसमें कितना है, नीचे आपके उसमें साइन स्क्वायर 80 है, है ना। इसका क्या करेंगे एक बार देखना पड़ेगा, साइन स्क्वायर 80, ऑलराइट। आपके उसमें 1 प्लस कॉस 20 डिग्रीज का कुछ लॉजिक है क्या? 1 प्लस कॉस थीटा जब भी आपको दिखाई देता है तो आप क्या इसको हाफ एंगल में चेंज कर सकते हो? आपके इसमें अभी जो एक्सप्रेशन चेंज हो गया that is cos of 20 degrees plus 1 upon sine square 80, ठीक है। सोचो देखो, 1 प्लस वाला जो आपका फॉर्मूला आता है वो कौन सा वाला होता है, ये कॉस स्क्वायर वाला फॉर्मूला होता है। कितना होता है ये, two cos square, two cos square 10 degrees. ये दिखने लग जाना चाहिए, अभी नहीं दिखा तो थोड़ी और प्रैक्टिस के बाद में दिखने लग जाएगा। अभी मैं आपको और एक स्टेप करके दिखा देता हूं कि ये कैसे बना, ठीक है। 2 कॉस स्क्वायर 10 डिग्रीज, ठीक है। What I am trying to apply here is this formula कि cos 2 theta कितना होता है, तो ये 2 cos square theta minus 1 होता है, ये तो याद है। तो आप इसको इस साइड लेके आओगे तो 1 प्लस cos 2 theta कितना होता है, तो ये 2 cos square theta होगा। अगर थीटा की जगह मैं 10 डिग्रीज इमेजिन कर रहा हूं तो मेरे पास में 1 प्लस cos 20 degrees का आंसर निकल कर आएगा which is 2 cos square 10 degrees, ठीक है। तो यही मैंने रिप्लेस किया है 1 प्लस cos 20, One plus cos twenty, one plus cos twenty को मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, two cos square ten degrees, two cos square ten degrees, ठीक है। ऑलराइट, देखिए आप सारे बच्चों को, तो बस यहाँ पर आप मुझे बताओ कि ये दोनों वैल्यूज इक्वल है क्या? अगर दोनों वैल्यूज आपको इक्वल नहीं दिखे तो फिर से यहाँ पर ध्यान से देखो, ये कॉम्प्लीमेंट्री है, तो साइन के अंदर 80 और कॉस के अंदर 10 एक्चुअली सेम होता है, ठीक है। तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे और कैंसिल होकर आपके इसमें फाइनल आंसर दो क्रिएट होगा। क्लियर है सारे बच्चों को? Yes, I am a dropper and I am completing class eleventh and twelfth both, can I crack JEE? हाँ बिल्कुल बेटा, अगर आप यहाँ पर जो दोनों अगर अच्छे से पढ़ लोगे तो क्रैक बिल्कुल कर लोगे, ठीक है। जेई क्रैक करना जो है मुश्किल काम थोड़ी होता है, अच्छी रैंक के साथ में क्रैक करना लेकिन हाँ थोड़ा सा मुश्किल काम होता है, ठीक है। जेई क्रैक करना वाकई मुश्किल काम नहीं है यार। आप अगर स्टूडियस हो, अगर आप रोज लेक्चर अटेंड कर रहे हो, आप लिटरली जेई आसानी से क्रैक कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि आप जेई एडवांस अगर आपको क्रैक करनी है ना, आपको fifty percent question, fifty percent mark लाना है। अगर आप फिफ्टी परसेंट वाला एक मार्जिन जो है उसको क्रॉस कर जाते हो, ठीक है, उस मार्क को अगर आप क्रॉस कर जाते हो, मतलब आपको आधा ही पेपर सॉल्व करना है तभी आपका जेई एडवांस क्रैक हो जाएगा। लेकिन वो कब कर पाओगे जब आपको वाकई सब कुछ आता है, ठीक है। तो आप बिना टेंशन के फिफ्टी परसेंट वाला मार्क क्रॉस कर जाओगे, ठीक है। So it things are easy if you actually look at it that way, ठीक है। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या होता है कि बच्चे यहाँ पे जो है कंटिन्यूसली दो साल तक इतने इतने टाइम तक जो है रेगुलरली पढ़ाई नहीं करते, डिसिप्लिन ही शो नहीं करते, है ना। आपको जो यहाँ पर बोला जाता है उसको फॉलो नहीं करते। तो ये जो बेसिक छोटी छोटी बातें होती है, अगर आप फॉलो करते रहोगे ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि अपना जेई जो है कितने आसानी से निकल गया, ठीक है। You will be one of those students जो बोलेगा कि यार जेई तो आसानी से निकल गया, है ना, बट ऐसे काफ़ी कम बच्चे होते हैं, ठीक है। ऑलराइट, हाँ जी, चलो तो मेरे ख्याल से आज का सेशन यहीं पर रोकते हैं। बेस्ट बुक्स, बेस्ट बुक्स तो यार यहाँ पे जो है कई सारे पब्लिकेशन जो आपका जेई मेन और एडवांस के नाम से बुक्स निकालते हैं वो सभी अच्छे हैं, ठीक है। आपका सिंगेज, अरिहंत, मैकग्रा हिल, आर डी शर्मा, है ना, और भी बहुत सारे पब्लिकेशन आते हैं, पियर्सन पब्लिकेशन की बहुत सारी बुक्स आती हैं, ठीक है, सभी अच्छे हैं। आप यहाँ पे रेगुलर वाली बुक्स ही कर लो ताकि आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप बाकियों से कुछ हटके कर रहे हो, बस इतना सही होता है, ठीक है। हर कोई अरिहंत कर रहा है, आप भी अरिहंत कर लो, ठीक है, हर कोई सिंगेज कर रहा है, आप भी सिंगेज कर लो, है ना। यहाँ पर अदरवाइज तो बाकी बुक्स भी काफ़ी अच्छी हैं, ठीक है। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एक ऐसे पर्सन से बात करो जो आपका सीनियर है, जो आपसे मिलता रहता है, ठीक है, और उसने जेई क्रैक किया, ठीक है। इससे क्या होता है कि आपको ऐसा लगता है कि हाँ यार एक वाकई जो है एक टेंजिबल एंटिटी है, एक ऐसा पर्सन है जो जिसको मैं जानता हूँ और उसने क्रैक किया है और वो मुझे बोल रहा है, ठीक है। क्योंकि मैंने भी क्रैक किया है, मैं ही आपको बोल रहा हूँ, लेकिन क्या होता है ना, थोड़ी सी दूरी महसूस तब भी होती है, ठीक है। कोई बच-, कोई पर्सन अगर हमारे साथ में अपने जो है लिविंग रूम में सोफे के ऊपर बैठा है और हमें गाइड कर रहा है तो काफ़ी अच्छा लगता है। इसलिए कई बार क्या होता है कि जिनके घरों में बड़े भाई बहन जो है जो आई I T M होते हैं, ठीक है, ऑलरेडी या फिर एन I T में होते हैं, ऑलरेडी काफ़ी अच्छे कॉलेजेस में होते हैं, तो उनको दिक्कत ही नहीं आती, उनको ये सारी बातें जो है पहले से पता होती हैं, ठीक है। आप भी ऐसे किसी पर्सन को डेफिनेटली ढूंढने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट।
I am also in class 12, then, uh, also I am continuing all the classes of 3.0। Sujal, बहुत ही बढ़िया बात है अगर आप यहाँ पे 3.0 कंटिन्यू कर रहे हो तो, uh, but I would still suggest कि अगर आप यहाँ पे ट्वेल्थ में हो तो आप ट्वेल्थ के लेक्चर्स को मेजरली फॉलो करो और इलेवंथ के लेक्चर्स को आप यहाँ पे जो है एक साथ भी देख सकते हो बाय फॉलोइंग 2.0 लेक्चर्स, ठीक है। Uh, ये आपको समझना पड़ेगा कि आपको बेसिकली लाइव लेक्चर्स देख के, uh, जल्दी से अपना जो है बैकलॉग खत्म करते आ रहे हैं या फिर 2.0 को फॉलो करके बैकलॉग खत्म करते आ रहे हैं, ठीक है। Uh, 2023 एस्पिरेंट्स के लिए यहाँ पर लाइव सेशन देखना सबसे ज़्यादा किफ़ायती है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको जो है फ़ायदेमंद है, है ना, क्योंकि आपकी एग्जाम वाकई जो है, अ, अभी जो है काफ़ी दूर है और आपको, अ, इसी शेड्यूल के साथ में पढ़ने से फ़ायदा होगा, ठीक है। एक साथ पढ़ने से एकदम से फ़ायदा नहीं होता, लेकिन जो यहाँ पर बच्चे बैकलॉग की बात कर रहे हैं ना, बैकलॉग एक साथ बैठ के खत्म किया जा सकता है, ठीक है। अच्छी बात है कि आप बैकलॉग क्रिएट ही मत करो। इलेवंथ के बच्चे यहाँ पर जो है अगर इस शेड्यूल को फॉलो करेंगे, इलेवंथ क्लास वाले शेड्यूल को, तो आपका बैकलॉग ही क्रिएट नहीं होगा। आप नवंबर तक तो आपका यहाँ पर जो है सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा क्लास इलेवंथ का, you will be in a very good state, ठीक है। तो ये काम करना है आपको, है ना, छः बजे आना है, साढ़े सात बजे आना है और फिर नौ बजे आना है, मतलब आपको वहीं रहना है, आना कहीं नहीं है, ठीक है। लेकिन हम आ जाएंगे आपके साथ में यहाँ पे जो है डिस्कशंस के लिए। नमो सर फिजिक्स के साथ में, अश्वनी सर केमिस्ट्री के साथ में और मैं मैथ्स के साथ में आते हैं और आपको यहाँ पे रेगुलरली पढ़ाते हैं। मेक श्योर कि आप यहाँ पर जो है सब्सक्राइब्ड है या नहीं एक बार चेक कर लें। Live daily dot M S slash JEE के ऊपर आपको जो जेपीपी सेशंस अपलोड किए जा रहे हैं, अ, उनकी जो जेपीपी शीट अपलोड की जा रही है वो डाउनलोड करके सॉल्व करनी है। उसके बाद में जेपीपी सेशन अटेंड करना है for looking at the solution and answer keys. आप अगर यहाँ पे एंटायर, अ, जो है इकोसिस्टम चाह रहे हैं जहाँ पर आपके साथ में, अ, लाइव, अ, जो है इंटरेक्टिव सेशंस हो रहे हैं, आपकी टेस्ट सीरीज चल रही है, आपको यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशंस मिल रहे हैं, then Unacademy subscription is definitely suggested. Uh, there is, uh, nothing better than Unacademy subscription, क्योंकि ये बहुत पावरफुल है। आप अगर इसको एक बार ज्वाइन करोगे, आपके लिए यहाँ पे इंडिया के जितने टॉप एजुकेटर्स अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के ऊपर हैं, every educator is your educator, ठीक है। आप यहाँ पे सोचो यार कि आप अगर किसी एक कोचिंग इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करोगे तो भी आपको मैथ्स कितने लोग पढ़ाएंगे, आपको यहाँ पे मैक्स टू मैक्स एक या दो या तीन एजुकेटर जो है मैथ्स पढ़ाएंगे। यहाँ पर मैथ्स के जितने एजुकेटर्स हैं आप सभी से मैथ्स पढ़ सकते हो, ठीक है। That is the power of Unacademy subscription. आप डिसाइड कर सकते हो कि आपके लिए बेस्ट कॉम्बिनेशन कौन सा है, आप डिसाइड कर सकते हो कि आपके लिए मैथ्स में कहाँ से पढ़ के फायदा हो रहा है, केमिस्ट्री में कहाँ से पढ़ के फायदा हो रहा है, अ, फिजिक्स में कहाँ से पढ़ के फायदा हो रहा है। आपके कन्वीनियंस के लिए यहाँ पे बैचेस लेकिन पहले से बनाए हुए हैं। Unacademy JEE का बैच है, यहाँ पर वाइब्रेंट का बैच है, बंसल क्लासेस का बैच है, अ, और आपके न्यूक्लियस एजुकेशन का बैच है, और भी यहाँ पर कोटा के कई सारे एजुकेटर्स हैं जो अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट में बड़ी बड़ी पोजीशंस में रह चुके हैं, वो यहाँ पर जो है बैचेस रन करते हैं। सो एवरीथिंग is there, है ना। And that is the benefit of, uh, being on Unacademy subscription. Uh, it is like joining multiple institutes at the same time and being able to attend all the classes of multiple institutes, ठीक है, जो इसके पहले कभी भी पॉसिबल नहीं था। और मेरे ख्याल से उसी का रिजल्ट है, uh, इतना अमेजिंग रिजल्ट जो बच्चे निकाल पाए हैं। Uh, ये जो ओपन प्लेटफॉर्म का एडवांटेज बच्चों ने अच्छे से लिया है वो यहाँ पर बेसिकली आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप भी एक बार जाके इसको एक्सप्लोर जरूर करें। और अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हैं then, uh, आप समीर लाइव के साथ में मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी ले सकते हैं। और आप यहाँ पर जब ये यूज करते हो तो मुझे भी पता लगता है कि आप मेरे स्टूडेंट ऑलरेडी रह चुके हैं Unacademy JEE पे, लेकिन ट्रांजिशन कर रहे हैं to Unacademy subscription platform for further studies, ठीक है, and, uh, that you can do. और अगर आपको यहाँ पर पता नहीं है तो आपकी 3.0 Emerge 3.0 की जो क्लासेस है वो 12 मई से स्टार्ट होने वाली हैं, अ, लेकिन आपके जो इवॉल्व मतलब जो यहाँ पे 2022 एस्पिरेंट्स जो अभी 12वीं में आ चुके हैं उनकी classes already last month start हो चुकी हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप अगर 2022 एस्पिरेंट है तो आप जल्दी से ज्वाइन करें। 2023, अ, एस्पिरेंट्स को अभी यहाँ पर अभी भी जो है 3 4 5 दिन है, ठीक है। ऑलराइट, सो मेक श्योर कि आपके पास में इंफॉर्मेशन है।